दोस्तों ABC coaching यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में क्लास 11th विषय हिंदी कोर के most VVI important objective question देखने वाले हैं, जो कि साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स तीनों संकाय के स्टूडेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। बच्चों, अगर आपने अभी तक कुछ भी तैयारी नहीं की है, आधा अधूरा आप लोगों का तैयारी है, तो बस एक ही वीडियो में आपकी पूरी तैयारी होने वाली है। अगर आपकी तैयारी लगभग हो चुकी है तो इस वीडियो की मदद से जो है आप अपना पूरा रिविजन जो है कर सकेंगे, पूरा आपकी तैयारी कंप्लीट हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, इस वीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं बताने वाला हूं, जो कि आज की बोर्ड की परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए बच्चों, इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। बताए गए सभी क्वेश्चन व आंसर को अपने जो है इसको आप एग्जाम से पहले रिवीजन जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर करेंगे। और बच्चों, आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेंगे। चले बच्चों, क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
सबसे पहला क्वेश्चन आपका जो है गद्यांश से दिया हुआ है, जो कि आपको यहाँ पे खुद पढ़ लेना है। मैं आपको जो है इसका डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ, ठीक है। देखिए, सबसे पहला सवाल इसका जो है गद्यांश का दिया हुआ है। यहाँ पे सवाल ये पूछा गया कि प्रस्तुत गद्यांश का उचित शीर्षक है। तो दोस्तों, यह जो है शिक्षा का उद्देश्य का शीर्षक यहाँ पे यहाँ पे इसका सही आंसर होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा, शिक्षा का उद्देश्य रिलेटेड जो है ये यहाँ पे गद्यांश दिया गया है। चलिए अगला सवाल की ओर चलें तो अगला सवाल यहाँ पे दिया गया कि शिक्षा कब तक जारी रहती है। तो दोस्तों, आप लोग गद्यांश जब पढ़ेंगे तो आपको पता होगा कि यहाँ पे साफ साफ ये दिया गया है कि जीवन पर्याप्त तक, ठीक है, यानी जब तक जीवन रहता है तब तक जो है शिक्षा जारी रहता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका जो है सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि जीवन की तुलना किससे की गई है। तो जीवन की तुलना जो है वो नदी से की गई है। ऑप्शन नंबर आपका जो ए है वो आपका सही आंसर होगा, ठीक है। अगला सवाल क्यों चले तो अगला सवाल जो है चौथा नंबर यहाँ पे पूछा गया है कि शिक्षा का वास्तविक उद्देश्य क्या है। तो शिक्षा का वास्तविक उद्देश्य है सृजनशील बनना। ऑप्शन नंबर आपका डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है जीवंत शब्द का क्या अर्थ होता है। तो जीवंत शब्द का जो अर्थ होता है वह होता है जीवन से भरा होना। तो ऑप्शन नंबर आपका बी जो है सही आंसर होगा, ठीक है। इन सभी क्वेश्चन को आप अच्छे से जो है रट लीजिएगा। अगला सवाल जो है काव्यांश से पूछा गया है, यानी कि कविता से ली गई है, तो इसको भी आप लोग पढ़ लीजिएगा। इसका आंसर मैं बता देता हूँ, इसका क्वेश्चन आंसर चलते हैं। देखिए यहाँ पे सबसे पहला इसका जो है इस क्वेश्चन है कि शांति कब संभव है। तो दोस्तों इसका जो सटीक आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सुख भाग जब सम हो। तो जब वो सुख भाग सम होता है तब शांति का जो है यह संभव है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि न्यायोचित का क्या अर्थ है। तो न्यायोचित का अर्थ होता है न्याय के अनुसार उचित, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल आठवां नंबर है, कहता है तेजस्वी की युद्ध में क्या भूमिका है? तेजस्वी की युद्ध में क्या भूमिका है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, समर जीतना या आत्मोत्सर्ग करने की। तो ऑप्शन नंबर आपका जो है ए सही आंसर होगा, ठीक है। इसको अच्छे से आप लोग जो है रट लीजिएगा। अगला सवाल है कि शांति का विलोम शब्द होता है, तो दोस्तों आप लोगों को पता ही है शांति का विलोम शब्द होता है सुखांत यानी अशांति, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका सही आंसर होगा। शांति का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? अशांति होगा। ऑप्शन नंबर ए इसका अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है। अगला है समर शब्द का क्या अर्थ है? तो दोस्तों समर शब्द का अर्थ है युद्ध, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका बी जो है सही आंसर होगा, युद्ध। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल जो है निबंध का अर्थ क्या होता है? यहाँ पे पूछा गया है कि निबंध जो है उसका अर्थ क्या होता है। तो दोस्तों निबंध का अर्थ होता है बांधना, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है माता के नाम पत्र पत्र लेखन के किस भेद के अंतर्गत आता है? तो ऑप्शन नंबर इसका जो है, जो आपका ऑप्शन नंबर बी है वो आपका सही आंसर हो जाएगा अनौपचारिक, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगला सवाल है कि संपादकी किसके द्वारा लिखा जाता है? तो संपादकी जो है वो संपादक के द्वारा लिखा जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है जनसंचार यानी कि जनसंचार का श्रव्य माध्यम कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी रेडियो, ठीक है। इसको अच्छे से आप लोग जो है रट लीजिएगा। अगला सवाल है समाचार लेखन की शैली क्या कहलाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा उल्टा पिरामिड शैली। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा, इसको अच्छे से रट लीजिएगा। अगला सवाल है कि रिपोर्ट में दी गई जानकारी का स्वरूप कैसा होना चाहिए? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ये जो है काफ़ी क्वेश्चन जो है ये वीवीआई है और इसको अच्छे से आप लोगों को रट लेनी है, इसको अच्छे से आप लोगों को पढ़ लेना है। इस वीडियो में बताया गया हर एक क्वेश्चन को आप लोगों को अच्छे से देखना है, रिवीजन कर लीजिएगा एग्जाम से पहले। अगर रिवीजन नहीं कर पाते हैं, याद नहीं कर पाते हैं, तो फिर परीक्षा में जो क्वेश्चन पूछा जाएगा ना तो फिर आप बहुत ज़्यादा पछताओगे कि बोला अरे यार सर जो बताए थे कि क्वेश्चन को रट लेना है, पढ़ लेना है, हमने नहीं पढ़ा। तो इसलिए दोस्तों मैं कहना चाहूँगा कि आप लोग जो है एग्जाम से पहले इन सभी को रट लीजिएगा और वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर रिपोर्ट में दी गई जानकारी का स्वरूप कैसा होना चाहिए? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, तथ्यात्मक और सच्ची घटना पर आधारित होना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी डी जो है इसका सही आंसर होगा, ठीक है। अगला है समाचार लेखन में किसके ककार है? तो देखिए यहाँ पे जो है सवाल बहुत ही मस्त है और ये काफ़ी वीवीआई है, रिपीटेड क्वेश्चन है। इसका आंसर हो जाएगा दोस्त ऑप्शन नंबर छः हो बी हो जाएगा छः, ठीक है, यानी कि छः ककार होते हैं। अगला सवाल है कि आलेख का एक रूप है, तो आलेख डैश का एक रूप है। तो यहाँ पे जो फिलिंग द ब्लैंक्स है इस पर जो है क्या यहाँ पे भराएगा? तो दोस्तों यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आलेख निबंध का एक रूप है, तो निबंध यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, याद रखेंगे। अगला है जनसंचार के आधुनिक माध्यमों में सबसे पुराना माध्यम कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रिंट माध्यम, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि पत्रकारिता का मूल तत्व है क्या होता है? तो पत्रकारिता का मूल तत्व होता है जिज्ञासा। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर होगा।
अगला सवाल देखें तो ये भी जो है आपका यहाँ पे काव्यांश से ली गई है और इसका जो है क्वेश्चन आंसर की चल की ओर चलते हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला सवाल है कि प्रस्तुत पंक्ति किस पाठ से उद्धृत है? तो प्रस्तुत पंक्ति जो है किस पाठ से ली गई है? तो वे आंखें से ली गई है। तो ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि इन पंक्तियों के कवि कौन है, यानी कि ये जो कविता ली गई है इसके कवि कौन है ये पूछा गया है। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सुमित्रा नंदन पंत। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि कवि के कवि ने जो है किसान की आंखों की तुलना किससे की है? तो कवि ने जो है किसान की जो आंखें हैं उसकी तुलना जो है किससे की है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा अंधेरी गुफा से की है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि कबीर दास ने किसका खंडन किया है? तो कबीर दास ने जो है बाय अंडबर और रूढ़िवाद का किया है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि मीराबाई ने अपना पति किसे स्वीकार किया? तो दोस्तों मीराबाई ने जो है अपना पति जो है वो कृष्ण को जो है स्वीकार किया है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल देखें तो अगला सवाल दिया है कि रच, रत्नाकार ने किसकी सवारी लाने के लिए स्वर्ण सड़क तैयार कर दी है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा लक्ष्मी। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि वे आंखें कविता हिंदी के किस काव्य धारा से प्रभावित है? तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा प्रगतिवाद। ऑप्शन नंबर बी इसका सटीक आंसर होगा। इसको अच्छे से आप लोगों को रट लेनी है, याद कर लेनी है। अगला सवाल है कि कवि अवतार सिंह पास के अनुसार जो है सबसे खतरनाक स्थिति कौन सी है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सपनों का मर जाना। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका अच्छे से याद रखेंगे, सपनों का मर जाना। अगला सवाल है कि दुष्यंत कुमार ने हिंदी कविता में उर्दू की किस विद्या का प्रयोग किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा गजल का। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि चंद्र चंद्र विहंस देता है, चंद्र विहंस देता है पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी मानवीकरण। ठीक है, याद रखेंगे। अगला सवाल की ओर चले तो देखिए इकतीस से लेकर तैंतीस क्वेश्चन की ओर जो है ये गद्यांश दिया गया है, इसको खुद पढ़कर जो है आपको बताना है। मैं इसका यहाँ पे देख सकता हूँ, यहाँ पे बता दूँ, यहाँ पे देखिए गद्यांश दिया है कि भारत माता दरअसल यही करोड़ों लोगों लोग हैं और भारत माता की जय से मतलब हुआ इन लोगों का जय है। तो इसको आप लोग जो है इस गद्यांश को आप लोग पढ़ लीजिएगा। इसको मैं इसका जो है क्वेश्चन आंसर जो है उसको मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे पहला सवाल है कि प्रस्तुत गद्यांश किस पाठ्य से लिया गया है? तो प्रस्तुत गद्यांश जो है, ये जो गद्यांश है ना, ये किस पाठ से लिया गया है? यह जो हो जाएगा आत्मा का ताप से लिया गया है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा।
अगला सवाल 32 नंबर है कि भारत माता की जय का क्या अर्थ है? तो दोस्तों हम लोगों ने अभी पढ़ा कि भारत माता की जय का अर्थ होता है कि देश के करोड़ों लोगों की जय, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका बी सही आंसर होगा, इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगला सवाल है कि किनकी आंखों में चमक आ जाती है? तो यहाँ पे दोस्तों ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि किनकी आंखों में चमक आ जाती थी? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गाँव के लोगों की, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए, इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगला सवाल है मियां नसरुद्दीन कौन थे? तो मियां नसरुद्दीन जो है वो ना, नानबाई थे, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि पथेर पंचाली फिल्म के निर्माण में सत्यजीत राय की रा, राय को जो है सबसे अधिक किस कठिनाइयों का सामना करना पड़ा? तो ऑप्शन नंबर इसका जो है बी सही आंसर होगा, आर्थिक की, ठीक है। आर्थिक की जो है सबसे बड़ी जो है परेशानी हुई थी, कठिनाइयों का सामना करना पड़ा था। अगला सवाल है कि विदाई संभाषण पाठ में किसकी विदाई की चर्चा की गई? तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा हो जाएगा option number A Lord Curzon का। ऑप्शन नंबर ए इसको अच्छे से याद रखेंगे, ये काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन है, ये वीवीआई भी है, इसको अच्छे से आप लोगों को रट लेनी है, ठीक है। अगला सवाल कहता है कि गलता लोहा के लेखक कौन है? तो गलता लोहा के लेखक हैं Shekhar Joshi, option number C इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल क्यों चलने, तो इसका आंसर क्वेश्चन दिया हुआ है कि स्पीति, ठीक है, स्पीति में किस धर्म का प्रभाव अत्यधिक दिखाई देता है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी बौद्ध धर्म का, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका अच्छे से याद रखेंगे। अगला सवाल है कि जामुन का पेड़ फलदार पेड़ है, यह कहकर कृषि विभाग ने फाइल किस विभाग को भेज दिया, किस विभाग में भेज दी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, हॉर्टिकल्चर, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि आत्मा किताब यानी कि सैयद हैदर राजा किस विद्या की रचना है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आत्मकथा। इसको अच्छे से आप लोग याद रखिएगा, आत्मा का ताप से जो है ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, हंड्रेड क्वेश्चन, हंड्रेड परसेंट जो है ये बोर्ड की परीक्षा में पूछे जाते हैं। अगला सवाल है कि कुमार गंधर्व के अनुसार लता मंगेशकर के संगीत की लोकप्रियता का क्या कारण है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गानपन, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल पूछा गया है कि किस प्रकार की संगीत शास्त्रीय नियमों के पूर्ण रूप से बंधे होते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी शास्त्रीय संगीत, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है राजस्थान की रजत बिंदु बूंदे पाठ में किस समस्या की ओर संकेत किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पानी की समस्या। अगला सवाल है राजस्थान में कुईं बनाने वाले को किस नाम से पुकारते हैं? ये काफ़ी वीवीआई है और ये रिपीटेड क्वेश्चन भी है, इसको अच्छे से आप लोगों को रट लेनी है। तो इसका दोस्तों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चेल बांजी, ठीक है, क्योंकि राजस्थान के कुईं बनाने वालों को जो है चेल बांजी नाम से पुकारते हैं।
अगला सवाल है कि किसके घर कार्य करने पर बेबी हलदार के जीवन में अनेक परिवर्तन आ गए? तो ये दोस्तों इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी चातुस का, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। इस वीडियो में बताए गए हर एक क्वेश्चन काफी वीवीआई है, इन सभी को आप लोग अच्छे से रट लीजिएगा और हो सके तो इसको कॉपी में नोट कर लीजिए। और आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिए ताकि इसी प्रकार से जो है बोर्ड एग्जाम की तैयारी आप अच्छे से हमारे चैनल के माध्यम से कर सके। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।
निर्देश दिया गया है कि निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए तथा प्रश्न संख्या एक से पाँच का उत्तर दीजिए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है ना कुछ गद्यांश की पंक्ति दी गई है जिसमें लिखा है कि टूट सकते हैं मगर हम झुक नहीं सकते, सत्य का संघर्ष सत्ता से, न्याय लड़ता निरंकुशता से, अंधेरे ने दी चुनौती है, किरण अंतिम अस्त होती है। तो इसको ना आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा और इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन वो आंसर दिए गए हैं इसको मैं आपको बताते जाऊंगा, ठीक है, ध्यान देंगे। तो देखिए इसका सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है कि सत्ता के साथ संघर्ष किसका होता है। तो दोस्तों सत्ता के साथ जो है संघर्ष किसका होता है, सत्य का होता है। तो ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर होगा क्योंकि हमने जो है गद्यांश में भी पढ़ा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है कि निरंकुशता से कौन लड़का लड़ता है। तो यहाँ पे कौन लड़ता है, तो दोस्तों न्याय लड़ता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन तीसरा नंबर दिया गया है कि युद्ध में कौन निर्लज हो उठता है। तो निर्लज जो है कौन उठ हो उठता है, तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा पशुबल। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर होगा। इसको अच्छे से आप लोग जो है याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि शत्रु का पर्यायवाची होगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, रिपु, ठीक है, ऑप्शन ए सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि प्रस्तुत कविता का शीर्षक बताइए। तो दोस्तों यहाँ पे जो है ये कविता जो आप लोगों ने पढ़ा, गद्यांश जो आप लोगों ने पढ़ा है, इसका शीर्षक आप, शीर्षक आप लोगों को बताना है। तो इसका मुख्य शीर्षक क्या होना चाहिए, सत्य का संघर्ष, ठीक है, जो कि ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। इसको आप, आप जो है कॉपी में नोट कर लीजिए और इसको अच्छे से आप लोग जो है याद भी कर लीजिएगा, रट लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निर्देश दिया गया है निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए तथा प्रश्न संख्या 6 से 10 का उत्तर दीजिए। तो यहाँ पे आप गद्यांश देख पा रहे हैं, यहाँ पे दिया गया है कि भारतीय संस्कृति सबको सुखी और प्रसन्न रखना चाहती है, यह वसुधा को ही कुटुंब बनाने में विश्वास रखती है। तो इस गद्यांश को आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा। इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन दिए गए हैं उसका मैं आंसर आप लोगों को बताते जाऊंगा, ठीक है, ध्यान देंगे और कॉपी में इसको नोट भी करते जाएं। और जितने भी मैं वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड किया हूं उन सभी को आप लोग अच्छे से जो है एग्जाम से पहले देख लीजिए, क्योंकि इन सभी वीडियो से मिलाकर आपके 100% बोर्ड परीक्षा की तैयारी होगी और इसी से आपका जो है बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चंस दिए जाएंगे, ठीक है। ये याद रखिएगा, मैं गारंटी के साथ आप लोगों को बता रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे दोस्तों छठा क्वेश्चन दिया गया है इस ध्यान से। तो दिया गया है कि भारतीय संस्कृति बसुआ वसुधा को क्या मानने में विश्वास रखती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, कुटुंब मानने की विश्वास रखती है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा।
अगला सवाल है कि भारतीय संस्कृति का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय। तो ऑप्शन नंबर इसका जो है सी सही आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आठवां नंबर दिया है कि ईश्वर की भक्ति में किस तत्व का होना आवश्यक है? तो ये काफ़ी वीवीआई सवाल यहाँ पे दिया गया है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? श्रद्धा, क्योंकि ईश्वर की अगर हम भक्ति करते हैं तो सबसे पहले श्रद्धा होना अति आवश्यक है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल नौ नंबर दिया गया है कि भारतीय संस्कृति जीवन का लक्ष्य क्या मानती है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, आनंद मानती है, ठीक है, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि प्रस्तुत गद्यांश की उचित शीर्षक दीजिए। तो इसका आंसर दोस्तों हो जाएगा भारतीय संस्कृति की विशेषताएं, ऑप्शन सी जो है इसका राइट आंसर होगा, ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन खंड क में दी गई है, ग्यारह नंबर सवाल है, यहाँ पे पूछा गया है कि निबंध का अंतिम भाग कहलाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा निष्कर्ष कहलाता है, ठीक है, याद रखेंगे ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है निबंध का एक अति आवश्यक गुण है, तो इसका आंसर हो जाएगा मौलिकता जो है इसकी अति आवश्यक गुण है, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल तेरह नंबर है कि प्रार्थना पत्र में आपका विश्वासी लिखने के बाद किसका हस्ताक्षर होता है? तो दोस्तों इसका अक्षर हो, किसका होता है? प्रेषक का, यानी कि जो जो है आवेदन लिख रहे हैं उसी का हस्ताक्षर होता है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? प्रेषक का, ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल चौदह नंबर दिया गया है कि सर्वप्रथम मुद्रण का प्रारंभ कहाँ हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा चीन में, ठीक है, याद रखेंगे ऑप्शन डी चीन में हुआ था, ठीक है, याद रखेंगे। अगला सवाल पंद्रह नंबर दिया गया है कि फिल्में जनसंचार के जनसंचार के किस माध्यम के अंतर्गत आता है? तो इसका आंसर जाएगा दृश्य श्रव्य माध्यम, ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि मीडिया की भाषा में बीट किसे कहते हैं? तो इसका आंसर जाएगा संवाददाताओं के बीच कार्य विभाजन को जो है बीट कहा जाता है, तो ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल सत्रह नंबर दिया है कि संचार शब्द की उत्पत्ति चर शब्द से हुई है, चर का अर्थ है, तो चर का क्या अर्थ होता है? बच्चों मैंने आपको पहले भी बताया था चर का अर्थ होता है चलना, जो कि ऑप्शन बी में इसका आंसर दिया हुआ है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? चलना हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है, याद रखेंगे। अगला सवाल देखिए यहाँ पे अठारह नंबर दिया गया है कि विद्यालय में अवकाश हेतु दिए गए आवेदन में किसे संबोधित किया जाता है? तो दोस्तों अवकाश के लिए हम अगर हम विद्यालय में विद्यालय में छुट्टी के लिए अगर आवेदन पत्र लिखते हैं तो किसको संबोधित करते हैं, किससे मांगते हैं? तो प्रधानाचार्य से मांगते हैं ना, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी अपने प्रधानाचार्य यानी कि हेडमास्टर से मांगते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल 19 नंबर दिया है कि आलेख एक विद्या है, तो आलेख जो है वो कौन सी विद्या है? आलेख जो है गद्य लेखन विद्या है, ठीक है, तो ऑप्शन जो है ए इसका सही आंसर होगा।
अगला सवाल बीसवां नंबर दिया है कि फीचर में तथ्यों की प्रस्तुति का ढंग रिक्त होता है। तो यहाँ पे जो रिक्त स्थान दी गई है इसमें क्या भराएगा दोस्तों, ढंग जो है वो क्या होता है, वो जो होता है वो मनोरंजक होता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर होगा। इसको अच्छे से आप लोग जो है कॉपी में नोट करने के साथ साथ इसको अच्छे से रटते भी जाइएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे दिया गया है कि निम्नलिखित काव्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्न के उत्तर दीजिए। तो देखिए यहाँ पे कुछ जो है चार पंक्ति की जो है काव्यांश दी गई है, कविता की पंक्ति दी गई है, जिसमें लिखा है कि प्रतिक्षण नूतन नूतन वेश बनाकर रंग बिरंग निराला, रवि के सम्मुख थिरक रही है नभ में वारिद माला, नीले नीले नील समुद्र मनोहर उप नील गगन है, घर पर बैठ बीच में विचु विचूरी यही चाहता मन है। तो इस यहाँ पे देखिए ये जो कविता की पंक्ति दी गई है इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन दिए गए हैं उसको मैं देखता हूँ, उसके बाद आंसर भी बताते जाऊँगा। देखिए यहाँ पे 21 नंबर सवाल दिया गया है कि प्रस्तुत पंक्ति के कवि कौन है। देखिए मैंने आपको पहले भी बताया था कि जितने भी कविता है, जितने भी रचना है, उन सभी को जो है ना आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। उसके कविता के कविता के जो लेख कवि है, जो रचनाकार है, लेखक है, उन सभी का नाम आप लोगों को अच्छे से याद रखेंगे। किस पार्ट का किस कौन लेखक है, यानी कि जैसे कि पहला पार्ट का का लेखक है उसका नाम, शीर्षक का नाम, सारा चीज़ आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो पंक्ति दी गई है तो इस कवि, इसके जो कवि हैं तो दोस्तों यह जो है ना मैंने पहले भी आप लोगों को बताया हुआ था, क्योंकि यह जो है राम नरेश त्रिपाठी ने लिखा था, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा, राम नरेश त्रिपाठी। अगला क्वेश्चन देखिए 22 नंबर दिया गया है कि प्रतिक्षण नूतन वेश कौन बदल रहा है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वारिद माला बदल रहा है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। देखिए जितने भी कविता आप अच्छे से पढ़ोगे ना तो इसी में आपका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। अगला सवाल तेईस नंबर दिया गया है कि रवि के सम्मुख थिरक रही नभ में वारिद माला, पंक्ति में कौन सा अलंकार है। तो दोस्तों पंक्ति में जो है वो मानवीकरण अलंकार अलंकार है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल 24 नंबर दिया गया है कि कबीर के अनुसार ईश्वर की प्राप्ति जो है कैसे संभव है, तो इसका आंसर जाएगा सहज भक्ति द्वारा, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि लोग मीरा को क्या कहते हैं, तो लोग मीरा को जो है वो बाबरी कहते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल 26 नंबर दिया गया है कि घर की याद कविता कवि ने किस दौरान लिखी है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वो जेल प्रवास के दौरान जो है लिखी है, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल जो है 27 नंबर यहाँ पे दिया गया है कि त्रिलोचन की चंपा काले काले अक्षर नहीं चिन्हती कविता किसके अंतर्विरोधी को उजागर करती है, तो इसका आंसर हो जाएगा शिक्षा व्यवस्था, जो कि ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। इसको अच्छे से आप लोग रट लीजिएगा।
अगला सवाल 28 नंबर दिया गया है कि कहाँ तो तय था चिरागा हरेक घर के लिए, पंक्ति में कवि ने किस ओर इशारा किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद की खुशियों की ओर जो है ये संकेत किया गया है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल 29 नंबर दिया गया है कि उक्त महादेवी किसकी अनन्य भक्त हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है, याद रखेंगे। और इसको मैंने पहले भी बताया था, Channa Mallika Arjun, option number D, ठीक है, याद रखेंगे। अगला सवाल तीसरा नंबर दिया गया है कि आओ मिलकर बचाएं कविता मूल रूप में किस भाषा में लिखी गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा संथाली भाषा में, ठीक है, ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। अगला सवाल देखिए यहाँ पे दिया गया है कि निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर जो है इसके उत्तर बताने हैं। तो देखिए यहाँ पे गद्यांश की कुछ पंक्ति दी गई है, जिसमें गद्यांश में दिया गया है कि श्रीनगर की इसी यात्रा में मेरी भेंट प्रख्यात French photographer Henri Cartier Bessard से हुई। मेरे प्रिय, यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे देखिए कुछ यहाँ पे मिटा हुआ है, आगे देखिए मेरे चित्र देखने के बाद उन्होंने जो टिप्पणियाँ टिप्पणी की वह मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण रही, और इसको आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, इसका जो है सवाल यहाँ पे दिया गया इकतीस नंबर पूछा, कहा गया है कि प्रस्तुत प्रस्तुत गद्यांश किस पाठ से लिया गया है। तो यह जो गद्यांश है बच्चों, यह आत्मा का ताप के जो है से ली गई है, तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल बत्तीस नंबर दिया गया है कि किसकी भेंट प्रख्यात French photographer Henri Cartier Bresson से हुई है। तो देखिए इस ये जो पंक्ति जो ली गई है, ये का जो ले, ये जो पंक्ति है वो आत्मा का ताप से लिया गया है, और इसके जो लेखक है यानी कि जो रचनाकार है ये कौन है? तो यह जो है दोस्तों आपका हो जाएगा सैयद हैदर राजा जी, ठीक है, तो राजा की, तो ऑप्शन नंबर जो है बी का, बी इसका सही आंसर होगा, ठीक है, याद रखेंगे। यानी कि यह जो बेसरा से जो मुलाकात हुई है किसका हुआ था? सैयद हैदर राजा की, ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल तैंतीस नंबर दिया गया कि लेखक के चित्रों में किसका अभाव है। तो देखिए ये काफ़ी वीवीआई सवाल है, इसको अच्छे से आप लोग नोट कर लीजिए। अगला इसका जो आंसर होगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, रचना का, ठीक है, रचना का अभाव है, ऑप्शन सी। अगला सवाल देखिए चौंतीस नंबर दिया गया है कि स्पीति या स्पीति के इतिहास का एक बड़ा कारक क्या है। तो इसका आंसर क्या होगा, इसको मैंने पहले भी आप लोगों को बताया है, तो इसका आंसर हो जाएगा चौंतीस का ए नंबर हो जाएगा, ठीक है, चौंतीस का ए हो जाएगा, स्पीति का उलध्य भूगोल, ठीक है, अलंध्य भूगोल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिए पैंतीस नंबर यहाँ पे दिया गया है कि गलता लोहा का मोहन किसका चहेता शिष्य था। तो ऑप्शन नंबर जो आप जो क्वेश्चन नंबर पैंतीस देख रहे हैं ये काफ़ी रिपीटेड है, ये बार बार पूछा जाता है, इसको अच्छे से आप लोग नोट रख नोट कीजिएगा, क्योंकि इसका जो आंसर होगा ना वो हो जाएगा त्रिलोक सिंह का जो है एक चहेता शिष्य था, ठीक है, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा।
अगला सवाल 36 नंबर दिया गया कि भारत माता का पाठ जो है, भारत माता पाठ किस पुस्तक का अंश है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, हिंदुस्तान की कहानी का आंसर है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल सैंतीस नंबर दिया गया है कि दूध का दाम किसकी रचना है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रेमचंद की रचना है। Option number A right answer होगा। अगला सवाल है कि मियाँ नसीरुद्दीन ने किस्म किस्म की रोटी बनाने का इल्ज़म या इल्म किसके, किससे सीखा था? यानी कि दोस्तों अलग-अलग किस्म की जो रोटियां बनाने का जो इम्ल है, यानी कि अम्ल उसको बोलते हैं, ज्ञान जो है प्राप्त किया था, किससे किया था, यानी कि किससे जो है उन्होंने सीखा था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आप लोगों को पहले भी पता होगा और मैंने आपको बताया हुआ है क्योंकि ये रिपीटेड क्वेश्चन है। तो इसका आंसर हो जाएगा वालिद उस्ताद उस्ताद से। ठीक है, वालिद उस्ताद, इसको ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। इसको अच्छे से आप लोग कॉपी में नोट करके याद रखें। अगला सवाल उनचालीस नंबर दिया गया है कि सत्यजीत राय की फिल्म पाथेर पंचाली में इंदिरा ठाकरून की भूमिका किसने निभाई है? तो इसका आंसर क्या होगा, और मैंने आपको पहले बताया था चुन्नी बाला देवी ने जो है भूमिका निभाई थी। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल चालीस नंबर दिया है कि विदाई संभाषण, ठीक है, विदाई संभाषण शीर्षक निबंध की शैली क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा व्यंग्यात्मक शैली है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल इकतालीस नंबर है कि लता मंगेशकर के गाने के उच्च उच्चारण की क्या विशेषता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, नादमय उच्चार है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा, इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगला सवाल बयालीस नंबर दिया है कि कुएं की चिनाई करने के लिए किस घास का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, खीप घास का जो है उपयोग किया जाता है। ठीक है, याद रखेंगे। अगला सवाल तैंतालीस नंबर है कि पालर पानी किसे कहते हैं? तो पालर पानी जो है वो बरसात से मिलने वाला पानी को कहा जाता है। ठीक है, याद रखेंगे ऑप्शन बी। अगला सवाल है चवालीस नंबर की आलो आधीर गद्य किस विद्या की रचना है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आत्मकथा की रचना है। ठीक है, याद रखेंगे ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल पैंतालीस नंबर दिया गया है कि बेबी हलदार का क्या कार्य करती है? तो बेबी हलदार क्या कार्य करती है? तो आपको पहले मैंने बताया था कि यह जो है घरेलू नौकरानी का कार्य करती है। तो ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा। इस वीडियो में दोस्तों हिंदी कोर का मैंने 45 क्वेश्चन बताए हैं। 45 में से 45 क्वेश्चन को आप लोग अच्छे से रट लीजिएगा, क्योंकि इससे कई सारे क्वेश्चन जो है ना आपकी बोर्ड की परीक्षा में डायरेक्ट पूछे जाएंगे। इसलिए दोस्तों आप लोग जो है इसको अच्छे से याद कर लें।
ये जो पद्यांश आप लोगों को दिया गया है, इस पद्यांश को आप लोगों को जो है पढ़ना है। जैसे कि आप पद्यांश दिया गया इस समाधि में छिपी हुई एक राख की ढेरी। तो दोस्तों ये जो पद्यांश है ना, इसको आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा। चलिए मैं डायरेक्ट इसका आंसर बता देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहला सवाल दिया गया है कि कवि किसकी समाधि की बात कर रहा है। तो दोस्तों कवि जो है रानी लक्ष्मीबाई की जो है समाधि की बात कर रही है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो इसका सही आंसर होगा।
अगला सवाल है कि रानी की समाधि किसका प्रतीक है? तो दोस्तों मैं आपको बताया था पहले भी और आप लोगों ने पाठ में भी पढ़ा होगा और भरसक सभी को पता होगा कि रानी लक्ष्मीबाई की जो समाधि का जो प्रतीक है वह जो है वीरता का प्रतीक है, क्योंकि दोस्तों रानी लक्ष्मीबाई जो है पुरुषों के समान जो है उन्होंने युद्ध जो है लड़ा था, ठीक है, इसलिए उसको जो है वीरता का सम्मानित किया जाता है, उसको मर्दान, मर्दानी भी कहा जाता है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी यहाँ पे दिया गया है कि रानी को मर्दानी क्यों कहा गया है? तो दोस्तों मैंने अब जस्ट बताया कि पुरुषों के भांति जो है वीरतापूर्वक जो है युद्ध करने के कारण जो है रानी लक्ष्मीबाई या रानी को या झांसी रानी को जो है मर्दानी कहा गया है, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए दिया गया है कि लघु शब्द का विलोम होगा। तो दोस्तों यहाँ पे ल घमरसु का लघु का अर्थ होता है शिष्य, यानी कि आपका जो है विद्यार्थी, ठीक है। तो इसी का जो है विलोम क्या हो जाएगा, शिष्य का अपोजिट क्या हो जाएगा, यानी कि गुरु हो जाएगा। तो कहाँ पे है, ऑप्शन बी, तो यही आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा गुरु, ठीक है, इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन दिया गया कि प्रस्तुत पद्यांश का शीर्षक बताइए। तो दोस्तों यह जो है रानी लक्ष्मीबाई के अनुरूप था, तो यह जो है उसमें शीर्षक में क्या था, समाधि के बारे में, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा झांसी की रानी की समाधि, ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए छठा नंबर दिया गया है। उससे पहले यहाँ पे देखिए, यहाँ पे खंड दो में जो है आपका निर्देश में दिया गया है, निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों का जो है आप लोगों को उत्तर देना है, यानी कि आपको जो है विकल्प में ही आपको उत्तर बताने हैं। तो देखिए यह गद्यांश दिया गया, आप लोग इसको अच्छे से पढ़ लेंगे। तो मैं एक बार दो लाइन पढ़ देता हूँ। तो देखिए लिखा है कि आज से लगभग छह सौ वर्ष पूर्व या छह सौ साल पूर्व संत कबीर के सांप्रदायिकता की जिस समस्या की ओर ध्यान दिलाया था वह आज भी प्रस्तुत ज्वाल ज्वालामुखी की भांति भयंकर बनकर देश के वातावरण को विगत करती रहती है। तो इस तरीके से जो गद्यांश जो दिया गया है इसको आप लोग अच्छे से पढ़ लेंगे। इसका मैं डायरेक्ट जो है क्वेश्चन और आंसर की ओर चलता हूँ। तो देखिए इसका जो है पहला क्वेश्चन दिया गया है इस गद्यांश का कि देश में व्यापक किस समस्या को ज्वालामुखी कहा गया है। तो इसका आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सांप्रदायिकता की समस्या को, ठीक है। इसको अच्छे से आप लोग याद रखेंगे और साथ ही दोस्तों आप इसे जो है प्रिंट करा लीजिएगा, मैं इसका पीडीएफ जो है टेलीग्राम में दे दूंगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए सातवां नंबर दिया गया है कि मनुष्य में अपना या मनुष्य में आपस में भेद होता है। तो मनुष्य में जो है आपस में भेद किस प्रकार से होता है? तो दोस्तों मनुष्य में जो है विचारों एवं भावों की दृष्टि से जो है भेद होता है। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि देश का बड़ा दुर्भाग्य क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा बैर विरोध की भावना का भड़कना। तो ये जो है सबसे बड़ा जो है दुर्भाग्य अवस्था है, ठीक है। तो ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन नौ नंबर दिया गया है कि कबीर ने किसका विरोध किया है? तो दोस्तों कबीर ने जो है पूजा, नमाज और वस्त्र
के दिखावे करने वाले लोगों से जो है ये विरोध किया है। तो ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि प्रस्तुत गद्यांश की उपयुक्त शिक्षक शीर्षक है। तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, कबीर की प्रासंगिकता। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा, क्योंकि दोस्तों इसमें जो है कबीर से रिलेटेड जो है हम लोगों ने इस गद्यांश में पढ़ा है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन खंड ख में दिया गया है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं कि ग्यारह नंबर क्वेश्चन दिया है, निम्नलिखित में से कौन सा निबंध का एक भाग है? तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, प्रस्तावना। तो ये क्या है? प्रस्तावना जो है एक निबंध का एक भाग है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन बारह नंबर दिया है कि निबंध रिक्त स्थान है, उसके बाद साहित्य की एक विद्या है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? गद्य। ठीक है, यानी कि निबंध गद्य साहित्य की एक विद्या है। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि कार्य कार्यकली कार्य कार्यालय पत्र, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, लिखा है कार्यालय कार्यालय पत्र डैश का ही एक रूप है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, औपचारिक पत्र का ही एक रूप है। अगला क्वेश्चन चौदह नंबर दिया है कि जनसंचार माध्यम में रिपोर्टर को हिंदी में क्या कहते हैं? तो इसको हम लोग कहते हैं संवाददाता। ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। आप लोगों ने न्यूज़ में न्यूज़ देखा देखते होंगे तो वहाँ पे कहता है हमेशा जो है एंकर कहता रहता है कि इस संवाददाता से जो है यहाँ से न्यूज़ मिल रही है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? यहाँ पे जो है संचार माध्यम के जो रिपोर्टर होते हैं उसको हम लोग हिंदी में कहते हैं संवाददाता। ठीक है, तो ऑप्शन ए जो इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन पंद्रह नंबर दिया गया है कि समाचार लेखन की शैली कौन सी है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उल्टा पिरामिड शैली। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। सोलह नंबर क्वेश्चन है कि फीचर फीचर के लिए हिंदी में कौन सा शब्द प्रयुक्त होता है? फीचर शब्द जो है यहाँ पे दिया गया है, इसका जो है प्रयुक्त होना चाहिए रूपक। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि जनसंचार माध्यमों के अंतर्गत रेडियो की एक विशेष माध्यम है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, श्रव्य माध्यम है। ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन अठारह नंबर दिया है कि अमर उजाला समाचार पत्र है। तो अमर उजाला समाचार पत्र ये कौन सी समाचार पत्र है? तो दोस्तों यह जो है वो हिंदी का समाचार पत्र है। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन जो है उन्नीस नंबर दिया गया है कि भारत में टेलीविजन का प्रारंभ कब हुआ? तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि भारत में टेलीविजन यानी कि टीवी का जो प्रारंभ है वह जो है 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ में हुआ था। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर होगा। इसको अच्छे से आप लोग रट लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि किसी खास विषय पर सामान्य लेखन से हटकर किया गया लेखन कहलाता है। तो यह जो है वह विशेष लेखन कहलाता है। तो ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा। इसको आप लोग अच्छे से रट लीजिए और दोस्तों इसको अच्छे से आप लोग जो है एग्जाम से पहले तैयार कर लेना और कॉपी में इसको नोट भी करते जाइएगा। ठीक है, देखिए आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे छठा भाग में, चौथा भाग में दिया गया है निर्देश में कि प्रश्न संख्या इक्कीस से तेईस तक निम्नलिखित काव्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के विकल्प को चयनित कीजिए या चयन कीजिए। तो देखिए यहाँ पे ये जो है कुछ पद्यांश दिया गया, यानी कि काव्यांश दिया गया है, जो कि यहाँ पे चार पंक्ति में दी गई है। पंग घंघरू बांधी मीरा नाची, मैं तो मेरे नारायण सु, अब ही हो गई साची, लोग कहे मीरा भाई बाबरी, न्यात कहे कुल नासी, मीरा ने प्रभु गिरधर नगर नागर सहज मिले अविनाशी। तो यह जो है चार लाइन की जो पंक्ति दी गई है, इसी से रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन दिए गए हैं। इसको आप लोगों को अच्छे से यहाँ पे देखना है, जो अच्छे से इसको जो है आप लोगों को याद रखना है। इसका आंसर मैं बताते जाऊंगा। देखिए यहाँ पे इक्कीस नंबर जो क्वेश्चन दिया गया है कि प्रस्तुत काव्यांश में रचयिता कौन है। तो देखिए दोस्तों, मैंने आपको पहले भी बताया हुआ था कि जितने भी कविता है, कहानी है, निबंध है, उन सभी का रचनाकार का नाम आप लोग लिख लीजिएगा। देखिए दोस्तों, मैंने अभी यहाँ पे जो है जस्ट हम लोगों ने पढ़ा है कि आ, मैं तो मेरे नारायण हूँ, अब ही हो गई साची। इसके बाद यहाँ पे कहता लोग कहे मीराबाई, तो लोग कहे मीराबाई। तो ऑप्शन नंबर इक्कीस में, सॉरी क्वेश्चन नंबर इकतीस इक्कीस में क्या कह रहा था कि प्रस्तुत काव्यांश के रचयिता कौन है। तो यहाँ पे जो है किसको संबंधित कर रहा है, मीराबाई को, ठीक है। तो मीरा यहाँ भाई है, लेकिन किसको दर्शाया है, मीराबाई को यहाँ पे दर्शाया जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि विष का प्यासा या विष का प्याला किसके द्वारा भेजा गया। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, राणा द्वारा जो है भेजा गया है, ठीक है। आप यहाँ पर देखें इसके गद्यांश में ही डायरेक्ट यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। कुलनासी, मीरा के प्रभु गिरधर नागर, उसके बाद है सहज मिले अविनाशी। तो अविनाशी का मतलब क्या होता है, तो अविनाशी का मतलब होता है कि ये क्या विष। तो यहाँ पे जो है सहज मिले गिरधर नागर, तो गिरधर नागर कौन है, राणा द्वारा है, राणा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ऑप्शन जो है बीस का सही आंसर होगा, ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन तेईस नंबर दिया गया कि मीरा ने प्रभु, मीरा के प्रभु जो है कौन है। तो मीरा के जो प्रभु हैं वो कौन है, वो कृष्ण भगवान है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे 24 नंबर दिया गया है कि पथिक का मन कहाँ विचरना चाहता है। तो पथिक पथिक का जो मन है वह जो है सागर और गगन के बीच जो है विचरना चाहता है, यानी कि जो है उमंगना चाहता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए 25 नंबर दिया गया है कि वे आंखें कविता में किसान की पीड़ा के लिए किन्हें जिम्मेदार बताया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा व्यवस्था को, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन 26 नंबर है कि आओ मिलकर बचाएं कविता में किस समाज की बुराइयों को बुराइयों की ओर संकेत किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आदिवासी समाज को, ठीक है। इसको अच्छे से आप लोग जो है टिक लगा लें, तो इसको याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन 27 नंबर दिया गया है कि अज्ञानी गुरुओं की शरण में जाने पर शिष्यों की क्या गति होती है। तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा, यानी कहता है कि जो अज्ञानी गुरु है उसके शरण में कोई शिष्य जाता है तो उसकी क्या गति हो सकती है, उसका क्या परिणाम हो सकते हैं। तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा, अंत समय में पछताना पड़ता है, ठीक है। यानी कि अगर कोई अज्ञानी गुरुओं के पास आप जाओगे तो उसका आपका परिणाम क्या होगा, तो आपको कुछ जो है ज्ञान प्राप्त नहीं होगा, तो क्या होगा लास्ट में आप जो है अंत में पछताओगे ना। तो इसलिए दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन अट्ठाईस नंबर दिया है कि चंपा किसकी बेटी है, तो चंपा जो है वह जो है सुंदर की बेटी है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि घर की याद, घर की याद कविता में किसके मर्म का उद, उद्घाटन है, तो किसके मर्म का जो है उद्घाटन है, तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा, घर के, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दिया गया कि वे आंखें किसकी रचना है, तो वे आंखें जो है ये सुमि, सुमित्रा नंदन पंत की जो है रचना है, तो ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए इकतीस नंबर दिया गया है, जिसमें यहाँ पे दिया गया है कि प्रश्न संख्या जो है इकतीस से लेकर तैंतीस तक निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर उस पर आधारित पूछे गए प्रश्नों के विकल्प को चयन कीजिए। तो देखिए यहाँ पे जो है ना कुछ गद्यांश दिए गए हैं, चार पांच लाइन। तो देखिए इसमें क्या लिखा है कि बिछड़न समय बड़ा कृप करुणोत्याप्तक होता है, ठीक है, करुणोत्याप्तक होता है, आपको बिछड़ते देख आज हृदय में बड़ा दुख है। तो इस गद्यांश को ना आप लोग पढ़ लेना और इसके मैं डायरेक्ट जो है क्वेश्चन और आंसर बता देता हूँ। तो देखिए इसका जो है इकतीस नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि प्रस्तुत गद्यांश किस पाठ से लिया गया है। तो देखिए मैंने आपको पहले बताया था ना, जितने भी गद्यांश होते हैं, जितने भी कहानी पाठ है, सभी को आप लोग जो है अच्छे से देख लेना। तो देखिए यहाँ पे जो है इकतीस नंबर की क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, विदाई संभाषण का, ठीक है। तो यानी कि दोस्तों यहाँ पे क्या हो रहा है कि किसी भी ये जो है अपनी बेटी को जो है विदाई कर रहा है, उसी से यहाँ पर रिलेटेड यहाँ पे जो है गद्यांश को दिया गया है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन बत्तीस नंबर यहाँ पे दिया गया है कि यह माई लॉर्ड, माई लॉर्ड किसके लिए प्रयुक्त किया गया है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, लॉर्ड कर्जन के रूप में, ठीक है। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि बिछड़न समय करुणो त्याग करुणोता तपादक, ठीक है, करुणोत्पादक होता है, तो करुणोत्पादक होता है क्योंकि, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा, बिछड़ने से दुख होता है। करुणोत्पादक का मतलब क्या, बहुत दुख होना, तड़पने लगाना, ठीक है। जैसे कोई चीज़ आप लोगों आपका पूरा प्रिय है और अचानक से वो बिछड़ने लगेगा तो क्या होगा, मन में दुख होगा कि भाई कैसे बिछड़ रहा है, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन जो है चौंतीस नंबर दिया है कि मियाँ नसरुद्दीन किस विद्या की रचना है, विदा की रचना है, तो ऑप्शन नंबर जो है इसका सी सही आंसर होगा, स्मर स्मरणात्मक शब्द चित्र, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन पैंतीस नंबर दिया गया है कि आठ करोड़ प्रजा के गिड़ गिराकर विच्छेद ना करने की प्रार्थना पर अपने जरा भी ध्यान नहीं दिया, यह किस ऐतिहासिक घटना की ओर संकेत किया गया है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा, बंगला विभाजन यानी कि बंगाल विभाजन, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि अप्पू के भाई ढाई साल स्मरण किस फिल्म की शूटिंग के अनुभवों से संबंधित है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा पथेर पंचाली, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए सैंतीस नंबर दिया गया है कि अखबार, अखबार नवीस, अखबार नवीस का अर्थ है, अखबार नवीस का अर्थ क्या होता है? तो ये होता है पत्रकार। तो ऑप्शन नंबर जो है बी सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अड़तीस नंबर दिया है कि गलता लोहा कहानी के लेखक हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, शेखर जोशी हैं, ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन उनचालीस नंबर यहाँ पे दिया गया है कि आत्मा की, आत्मा का ताप किस विद्या की रचना है? तो आत्मा की ताप जो है विद्या की रचना जो है वो है आत्मकथा। ऑप्शन नंबर जो है डी सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि प्रेमचंद का जन्म कब हुआ? तो देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग अच्छे से रट लीजिएगा। तो प्रेमचंद का जन्म जो हुआ था, यानी कि प्रेमचंद मुंशीराम का जो है जन्म हुआ था 1880 ईस्वी में, ठीक है, याद रखेंगे, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन इकतालीस नंबर दिया गया है कि आलो, आलो आधिर आधारी, आलो आधारी पुस्तक किस भाषा में जो है लिखी गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा ब्रज भाषा में, ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दिया गया कि बेबी हलदार को लिखने के लिए किसने जो है प्रोत्साहित किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सुनील ने जो है प्रोत्साहित किया है, ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि कुमार गंधर्व ने किसे चित्रपट संगीत के क्षेत्र में अणभिसनक्त सामग्री माना है? तो दोस्तों इसका आंसर क्या होगा? ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा लता मंगेशकर को, ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन चवालीस नंबर दिया गया है कि राजस्थान की रजत बिंदु, बूंदे के रचनाकार हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा अनुपम मिश्र। इसको अच्छे से आप लोग जो है रख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन जो कि लास्टवा क्वेश्चन है, जो 45 नंबर, इसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि कुएं को रस्से से बांधने की क्रिया को क्या कहते हैं? इसको कहते हैं चिनाई, ठीक है, चिनाई कहते हैं। ऑप्शन नंबर 20 का सही आंसर होगा। इस
यहाँ पे दिया गया है जो कि गद्यांश है। इस गद्यांश को आप लोगों को ध्यानपूर्वक अच्छे से पढ़ना है। चलिए इस गद्यांश को मैं तो पढ़ चुका हूँ, आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। इससे रिलेटेड जो प्रश्न दिए गए उसकी ओर चलते हैं। तो देखिए बच्चों, सबसे पहला प्रश्न इसका गद्यांश से दिया गया है कि प्रस्तुत गद्यांश का उचित शीर्षक है। तो दोस्तों उचित शीर्षक दिया गया है शिक्षा का उद्देश्य। ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है शिक्षा कब तक जारी रहती है? तो शिक्षा जो है जीवन पर्यंत तक जो है ये जारी रहती है, जब तक आप मृत्यु प्राप्त नहीं कर लेते हैं तब तक आप शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं, अर्थात आप जो है जीवन पर्यंत तक जो है आप इसका शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि जीवन की तुलना किससे की गई है? तो जीवन की तुलना जो है नदी से की गई है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा।
अगला सवाल है कि शिक्षा का वास्तविक उद्देश्य क्या है? तो बच्चों इसका आंसर हो जाएगा सृजन, सृजनशील बनना, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो है डी इसका राइट आंसर होगा, सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि जीवंत शब्द का क्या अर्थ होता है? तो जीवंत शब्द का अर्थ होता है जीवन से भरा होना। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही व सटीक आंसर होगा, इसको नोट कर लीजिए। अगला सवाल देखिए दोस्तों आपका काव्यांश दी गई है। इस काव्यांश को देखिए लिखा है, निम्नलिखित काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर प्रश्न संख्या छह से दस तक का उत्तर दीजिए। इस काव्यांश को आप लोगों को अच्छे से पढ़ लेना है और इस काव्यांश में क्या कुछ कहा गया है आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा अगर आप इसे पढ़ रहे हैं तो। मैं तो इसको पढ़ चुका हूं, चलिए इसके क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो देखिए बच्चों यहाँ पे छठा नंबर सवाल दिया गया काव्यांश है जिसमें कहा है कि शांति कब संभव है? तो शांति जो है सुख भाग जब सम हो तब जो है ये संभव है। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल सातवां नंबर है, कहता है न्यायोचित का क्या अर्थ है? तो न्यायोचित का अर्थ होता है दोस्तों न्याय के अनुसार उचित होना। तो ऑप्शन नंबर जो है ए सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि तेजस्वी का युद्ध में क्या भूमिका होती है? तेजस्वी का युद्ध में भूमिका होती है कि समर जीतना या आत्मोत्सर्ग करने की, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि शांति का विलोम शब्द होता है। तो दोस्तों शांति का होता है अशांति, आप लोगों को पता पहले से मालूम है। तो ये बहुत ही ईजी सवाल है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा अशांति, ठीक है। अगला है समर शब्द का क्या अर्थ है? तो समर का अर्थ होता है दोस्तों युद्ध, ठीक है, याद रखेंगे समर का क्या होता है, युद्ध होता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि निबंध का अर्थ क्या होता है? दोस्तों निबंध का अर्थ क्या होता है? निबंध का अर्थ होता है बांधना, ठीक है, याद रखें निबंध का अर्थ होगा बांधना। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि माता के नाम पत्र पर लेखक लेखन ने किस भेद के अंतर्गत आता है? तो लेखन के किस भेद के अंतर्गत आता है दोस्तों? तो इसका आंसर होगा अनौपचारिक, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा, अनौपचारिक भेद में आता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल दिया गया है कि संपादकीय किसके द्वारा लिखा जाता है? तो संपादकीय जो है संपादक के द्वारा लिखा जाता है, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है संचार का श्रव्य माध्यम कौन सा है? तो संचार का श्रव्य माध्यम होता है रेडियो, ठीक है, याद रखें, यानी कि श्रव्य का मतलब क्या होता है? सुनने, और सुनने का माध्यम कौन करता है? अगर कोई भी समाचार सुन आप देख रहे हैं तो वो दूरदर्शन में देख रहे हैं, ठीक है, टीवी में देख रहे हैं, और जो पढ़ रहे हैं तो वो समाचार पत्र में देख पढ़ रहे हैं, पत्रिकाएं में पढ़ रहे हैं, लेकिन सुनने का जो काम होता है सिर्फ होता है रेडियो में, क्योंकि रेडियो में सिर्फ क्या आता है, बजने लगता है और वो सिर्फ आप सुनते हैं और वही सुनकर आप समझते हैं कि यहाँ पर जो है फलाना जगह पर ये घटना हुआ, यहाँ पर ये हो रहा है, तो उस प्रकार से हम लोग जो है समाचार को सुनते हैं। तो ये क्या होता है, श्रव्य माध्यम जो होगा वो रेडियो हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा, इसको आप लोग नोट कर लीजिए। अगला सवाल है कि समाचार लेखन की शैली क्या कहलाती है? तो समाचार लेखन की शैली को हम लोग कहते हैं उल्टा पिरामिड शैली, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि रिपोर्ट में दी गई जानकारी का स्वरूप कैसा होना चाहिए? तो दोस्तों इसका आंसर होगा तथ्यात्मक और सच्ची घटना पर आधारित होना चाहिए। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि समाचार लेखन में कितने ककार होते हैं? तो कितने ककार होते हैं बच्चों? तो टोटल जो है छह ककार होते हैं, याद रखें। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि आलेख डैश का एक रूप होता है। तो आलेख जो है किसका रूप होता है? आलेख जो है निबंध का एक रूप होता है। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि जनसंचार के आधुनिक माध्यमों में सबसे पुराना माध्यम कौन सा है? तो सबसे पुराना माध्यम है बच्चों यह है प्रिंट माध्यम, ठीक है, याद रखें प्रिंट माध्यम है, ठीक है, इसको आप लोग नोट कर लीजिए। अगला सवाल देखिए दोस्तों दिया गया है कि पत्रिका पत्रकारिता का मूल्य तत्व क्या है? तो पत्रकारिता का मूल्य तत्व होता है जिज्ञासा, ठीक है, आप इसको नोट कर लीजिए क्योंकि आपका मॉडल पेपर में भी दिया हुआ है, इसको आप नोट कर लीजिए, इसको रिवीजन आप लोग जितना हो सके उतना कर लीजिए, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपका खंड गौ में दिया गया है, कहता है निर्देश में कि प्रश्न संख्या 21 से 23 निम्नलिखित काव्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्न का उत्तर दीजिए। और यह जो काव्यांश है ना आपके बुक से ली गई है, तो इस काव्यांश को आप लोगों को अच्छे से पढ़ना। देखिए लिखा है कि अंधकार की गुहा संगरिखी उन आंखों से डरता है मन, भरा दूर तक उसके दारुण दैन्य दैन्य सुख का निरय रोदन। तो इस काव्यांश को आप लोग अच्छे से पढ़ लिए। चलिए इसके क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है कि प्रस्तुत पंक्तियां जो है किस पाठ से उद्धत है, यानी कि जो है प्रस्तुत पंक्तियां जो है किस पाठ से जो है ली गई है। तो बच्चों ये जो है कविता जो ली गई है, ये पंक्ति जो ली गई है, ये वे आंखें कविता से ली गई, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल दिया गया कि इन पंक्तियों के कवि कौन है। मैंने आपको कहा था कि जितने भी कविता है, जितने भी कवि हैं, जितने भी आपका कहानी है, उनके लेखक है, उन सभी को आप लोग याद रखिएगा क्योंकि वे ना आपके एग्जाम में पूछे ही जाएंगे। ये हंड्रेड परसेंट श्योर है। मैं आप लोगों को मैं कहता हूं एक बार फिर से, आप इसको अच्छे से रट लीजिएगा। जितने भी कवि हैं उनके कविता, कवि के जन्म, ठीक है, उसकी रचनाकार का, उसकी जो है जो पूरा टिप्पणी जो है उसको आप लोग पढ़ लीजिएगा कवियों का, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिए दोस्तों, यहाँ पे दिया गया है बाईस नंबर की इन पंक्तियों के कवि कौन है। तो दोस्तों इसका आंसर आएगा सुमित्रा नंदन पंत, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया कि कवि ने किसान की आंखों की तुलना किससे की है। तो दोस्तों इसका आंसर होगा अंधेरी गुफा से की है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। अगला सवाल है कि कबीरदास ने किसका गठन किया। तो कबीरदास ने जो है किसका गठन किया है बच्चों, तो ये हो जाएगा ब्राह्म अंड अंडमा अंडबर और रूढ़िवाद का जो है खंडन किया है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दिया गया कि मीराबाई ने अपना पति पति किसे स्वीकार किया। तो किसे स्वीकार किया है, तो कृष्ण को, ठीक है, याद रखें कृष्ण को स्वीकार किया है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि रत्नाकार ने किसकी सवारी लाने के लिए स्वर्ण सड़क तैयार कर दी है। तो बच्चों इसका आंसर होगा लक्ष्मी की, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया कि वे आंखें कविता हिंदी के किस काव्य धारा से प्रभावित है। तो दोस्तों इसका आंसर आएगा प्रगतिवाद से, ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि कवि यानी कि अवतार सिंह पास के अनुसार सबसे खतरनाक स्थिति कौन सी है? तो दोस्तों इसका आंसर जाएगा सपनों का मर जाना जो है सबसे खतरनाक स्थिति में से एक है कवि के अनुसार। तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि दृश्य दुष्यंत, ठीक है, दुष्यंत कुमार ने हिंदी कविता में उर्दू की किस विद्या का प्रयोग किया गया है या किया है? तो दोस्तों इसका आंसर आएगा गजल, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि चंद्र विहंस देता है पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो दोस्तों यह हो जाएगा मानवीकरण, मानवीकरण अलंकार है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं दिया गया एक निर्देश में कि प्रश्न संख्या 31 से लेकर 33 तक निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो देखिए ये गद्यांश दिया गया है, आपके बुक से ली गई है, जिसमें गद्यांश में लिखा है कि भारत माता दरअसल कड़ी यही करोड़ों लोग हैं और भारत माता की जय से मतलब हुआ कि इन लोगों की जय का। मैं उनसे कहता हूँ कि तुम इस भारत माता के अंश हो, इस तरह से तुम ही भारत माता हो। और जैसे जैसे ये विचार उनके मन में बैठती बैठती उनकी आंखों में चमक आ जाती, इस तरह मानो उन्होंने कोई बड़ी खोज कर ली हो। तो यह गद्यांश को हम लोगों ने अच्छे से पढ़ लिया है। तो इस गद्यांश से रिलेटेड जो है सवाल 31 नंबर यहाँ पे दिया गया है कि प्रस्तुत गद्यांश किस पाठ से लिया गया है। तो बच्चों इसका आंसर आएगा भारत माता, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर होगा, भारत माता पाठ से जो है इस गद्यांश को ली गई है। अगला सवाल देखिए बत्तीस नंबर दिया गया है कि भारत माता की जय का क्या अर्थ है। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोगों ने गद्यांश में पढ़ा कि देश के करोड़ों लोगों की जय, ये भारत माता की जय का अर्थ को व्यक्त कर रहा है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि किनकी आंखों में चमक आ जाती थी? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा गांव के लोगों की, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि मियां नसीरुद्दीन कौन थे? तो मियां नसीरुद्दीन कौन थे? नान बाई थे, ठीक है, याद रखेंगे नान बाई थे, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि पथेर पंचाली फिल्म के निर्मा-, निर्माण से सत्यजीत राय को सबसे अधिक किस कठिनाइयों का सामना करना पड़ा? तो बच्चों इसका आंसर हो जाएगा आर्थिक, ठीक है, आर्थिक कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि विदाई संभाषण पाठ में किसकी विदाई की चर्चा की गई है? तो बच्चों इसका आंसर हो जाएगा लॉर्ड कर्जन का विदाई का जो है चर्चा की गई है, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा, सटीक आंसर होगा। अगला सवाल है कि गलता लोहा के लेखक कौन है? तो गलता लोहा का लेखक जो है शेखर जोशी है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है इस पति में किस धर्म का प्रभाव अत्यधिक या अधिक खाई आ, मतलब खियाई गई खाई देती है? तो बच्चों इसका जो आंसर होगा ना वो हो जाएगा बौद्ध धर्म, ठीक है, याद रखें ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला सवाल है कि जामुन का पेड़ फलदार पेड़ है, यह कहकर कृषि विभाग ने फाइल किस विभाग में भेज दी? तो दोस्तों इसका आंसर आएगा हॉर्टिकल्चर में भेज दी, ठीक है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा हॉर्टिकल्चर। अगला सवाल 40 नंबर दिया गया है कि आत्मा का ताप यानी कि सैयद हैदर रजा किस विद्या की रचना है? तो बच्चों इसका आंसर होगा आत्मकथा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि कुमार गंधर्व के अनुसार लता मंगेशकर के संगीत की लोकप्रियता का क्या कारण है? तो बच्चों इसका आंसर होगा गानपन, ठीक है, याद रखेंगे गानपन, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि किस प्रकार के संगीत शास्त्रीय नियमों से पूर्ण रूप से बंधे होते हैं? तो बच्चों इसका आंसर होगा शास्त्रीय संगीत से बंधे होते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। चलिए इसको नोट कर लीजिए क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन में ही इसका जो है आंसर दिया गया। यहाँ पे देखिए संगीत शास्त्रीय है तो यहाँ पर जाएगा शास्त्रीय संगीत, इसको नोट कर लीजिए, इसको आप लोग समझ लीजिए, ठीक है। चलिए अगला सवाल दिया गया है कि राजस्थान की रजत बूंदे पाठ में किस समस्या की ओर संकेत किया गया है? तो बच्चों इसका आंसर होगा पानी की समस्या की ओर जो है संकेत किया गया है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है राजस्थान में कुई बनाने वाले को किस नाम से पुकारते हैं? तो कुई बनाने वाले लोगों को जो है जे, चेलवांजी, चेलवांजी के नाम से जाना जाता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर 20 का सही आंसर होगा। अगला सवाल 45 नंबर देखें दिया गया है किसके घर कार्य करने पर बेबी हलदार के जीवन में अनेक परिवर्तन आए आ गए? तो बच्चों इसका आंसर हो जाएगा तातूस, ठीक है, ऑप्शन नंबर तातूस। तातूस के घर कार्य करने पर जो है बेबी हलदार के जीवन में जो है अनेक परिवर्तन आ गए थे, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सटीक और सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि बल, बदलू सिंह, ठीक है, बदलू सिंह ओलंपिदीन को हिरासत में क्यों नहीं ले पाया? तो क्योंकि दोस्तों पंडित जी प्रतिष्ठित आदमी थे, ठीक है, क्योंकि बदलू सिंह पंडित थे तो वो जो है पंडित जी जो है वो प्रतिष्ठित आदमी थे, इसलिए जो है उसे हिरासत में नहीं लिया गया। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है सैंतालीस नंबर कहता है कि प्रेमचंद का जन्म कहाँ हुआ था? तो प्रेमचंद का जन्म जो है लमही में हुआ था, याद रखें लमही, ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि प्रेमचंद का जन्म कब हुआ था? दोस्तों मैंने आपको पहले ही बताया था कि जितने भी लेखक हैं, रचनाकार हैं, उनके जन्मतिथि को भी आप लोग याद रखें क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है। तो देखिए प्रेमचंद का जन्म कब हुआ था? तो दोस्तों इसका आंसर याद, याद रखना है कि 1880 ईस्वी में हुआ था, ठीक है, 1880 ईस्वी में प्रेमचंद का जन्म हुआ था। ऑप्शन सी इसका सटीक आंसर होगा। अगला सवाल है कि कमला क्या है? तो कमला जो है एक नाटक है, याद रखें कमला जो है वो एक नाटक है, ऑप्शन बी इसका सटीक आंसर होगा। अगला सवाल है कि आत्मवलंबन शब्द का अर्थ होता है, तो आप आत्मावलंबन शब्द का अर्थ होता है बच्चों अपना बल, ठीक है, ऑप्शन सी इसका सटीक और सही आंसर होगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ जो गद्यांश दिया गया है इस गद्यांश को जो है आप लोगों को अच्छे से पढ़ना है, इसको आप लोग को अच्छे से पढ़कर अच्छे से समझना है। देखिए इस गद्यांश में दिया गया है कि इस समाधि में छुपी हुई है
एक राख की डोरी, जलकर जिसने स्वतंत्रता की दिव्य आरती फेरी, यह समाधि यह लघु समाधि है, झांसी की रानी की अंतिम लीला स्थलीय यही है, लक्ष्मी मर्दानी की यही कहीं पर बिखर गई वह भाग्य विजय माली माला सी, उसके फूल यहाँ संचित है वह स्मृति शाला की। तो दोस्तों इस तरह से जो है झांसी रानी के ऊपर जो है यानी कि ये रानी लक्ष्मीबाई के ऊपर जो है ये कविता ली गई, लिखी गई है और इस कविता को मैंने आप लोगों को अच्छे से पढ़ाया। चलिए इसके रिलेटेड जो प्रश्न दिए गए उसको देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे इस रिलेटेड, इससे रिलेटेड जो कविता पढ़े उसके रिलेटेड यहाँ पे पहला प्रश्न दिया गया है कि कवि किसकी समाधि की बात कर रही है। तो कवि जो है यहाँ पे जो है रानी लक्ष्मीबाई के समाधि की बात कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर जो है बीस का सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है कि रानी की समाधि किसका प्रतीक है? तो रानी का जो समाधि है वो जो है वीरता का प्रतीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि रानी का, रानी को जो है मर्द, मर्दानी जो है क्यों कहा गया? तो देखिए रानी को मर्दानी इसलिए कहा गया दोस्तों क्योंकि वह जो है पुरुष के भांति वीरतापूर्वक युद्ध करने के कारण, यानी कि पुरुष के जो है भांति जो है वह जो है वीरता का प्रतीक जो है उन्होंने कायम किया है, सभी जो है युद्ध से लड़ा है, इसलिए दोस्तों रानी को जो है मर्दानी कहा गया है। ऑप्शन सी जो इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है कि लघु शब्द का विलोम होगा, तो लघु का शब्द क्या होगा? तो लघु का होगा गुरु, ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है इसका बी सही आंसर होगा। लघु का अर्थ होता है दोस्तों शिष्य और गुरु हो जाएगा यानी कि उसका टीचर यानी कि गुरु, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते, पांचवा नंबर दिया गया कि प्रस्तुत गद्यांश का शीर्षक बताइए। तो देखिए दोस्तों मैंने आपको यहाँ पे बताया ना कि यह जो है रानी लक्ष्मीबाई की समाधि के बारे में यह कविता ली गई है, तो इसका जो आंसर क्या हो जाएगा, ये ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, झांसी की रानी की समाधि, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिए निर्देशांक में दिया गया है कि इस गद्यांश को आप लोगों को ध्यानपूर्वक पढ़ना है और पूछे गए प्रश्न संख्या 6 से लेकर 10 तक का विकल्प चुनना है। देखिए यहाँ पे जो गद्यांश दिया गया ना, इस गद्यांश को आप लोग भली भांति अच्छे से ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे। चलिए इसके रिलेटेड जो प्रश्न पूछेंगे उसको आप देखते हैं। देखिए यहाँ पे प्रश्न दिया गया है कि देश में व्यापक किस समस्या को ज्वालामुखी कहा गया है। तो बच्चों इसका आंसर क्या हो जाएगा, सांप्रदायिकता का की समस्या को, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि मनुष्य में आपस में भेद होता है, तो मनुष्य में आपस में भेद जो है किस प्रकार का होता है, विचारों और भावों की दृष्टि से जो है भेद होता है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है देश का बड़ा दुर्भाग्य क्या है, तो देश का बड़ा दुर्भाग्य क्या है, वैर विरोध की भावना का भड़कना, ये जो है सबसे बड़ा जो है दुर्भाग्य है, ऑप्शन ए इसका जो है सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि कबीर ने किसका विरोध किया, तो कबीर ने जो है पूजा, नमाज, वस्त्र के दिखावे करने वाले लोगों का जो है यहाँ पे विरोध किया है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि प्रस्तुत गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक है, तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा, कबीर की प्रासंगिकता, तो ऑप्शन नंबर जो है डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल खंड क में जो कि आपका जो है यहाँ पे निबंध लेखन से और आपका जैसे कि व्याकरण से दिया गया है, जिसमें आप देख सकते हैं, लिखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन दिया गया कि निम्नलिखित में से कौन सा निबंध का एक भाग है। तो बच्चों यहाँ पे देखिए प्रस्तावना जो होता है वह जो है निबंध का एक महत्वपूर्ण भाग होता है, ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि निबंध साहित्य का एक विद्या है, तो निबंध जो है गद्य साहित्य का जो है, यानी गद्य साहित्य का जो है एक बहुत महत्वपूर्ण विद्या है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि कार्यालयीय पत्र का एक रूप है, तो क्या हो जाएगा बच्चों, औपचारिक पत्र, ठीक है, ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि जनसंचार माध्यम में रिपोर्टर को हिंदी में क्या कहते हैं, तो रिपोर्टर को हिंदी में कहते हैं संवाददाता, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि समाचार लेखन की शैली कौन सी है, तो दोस्तों इसका आंसर आएगा उल्टा पिरामिड शैली, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि फीचर के लिए हिंदी में कौन सा शब्द प्रयुक्त होता है, तो बच्चों इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा रूपक, इसको आप लोग नोट कर लीजिए। अगला सवाल है कि जनसंचार माध्यमों के अंतर्गत रेडियो का एक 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 विशेष माध्यम है, तो दोस्तों इसका आंसर आएगा श्रव्य माध्यम, ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि अमर उजाला समाचार पत्र है, तो अमर उजाला क्या है, हिंदी का एक महत्वपूर्ण समाचार पत्र है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि भारत में टेलीफोन का प्रारंभ कब हुआ था, तो बच्चों इसको याद रखना है कि 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में, ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है किसी खास विषय पर सामान्य लेखन से हटकर किया गया लेखन कहलाता है, तो उसे हम लोग कहते हैं विशेष लेखन, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है खंड ग से, जिसमें यहाँ पे देख सकते हैं जो है यहाँ पे कुछ दोहे दिए गए हैं, इस दोहे को आप लोगों को अच्छे से पढ़ना है। चलिए इसके रिलेटेड जो प्रश्न दिए उसको देखते हैं। तो देखिए यहाँ इक्कीस नंबर सवाल दिया गया है कि प्रस्तुत काव्यांश के रचयिता कौन है। बच्चों मैंने आपको पहले भी बता कहा था और कहा था और आप सभी से रिक्वेस्ट भी मैंने किया था कि जितने भी कविता है उनके कवि, जितने भी कहानी है उनके लेखक, जितने भी निबंध है, हास्य पाठ है, जितने भी पाठ है ना उनके लेखक को आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि वो एग्जाम में आता ही आता है, उसको हंड्रेड परसेंट आप लोग श्योर है कि याद कर लीजिए, क्योंकि उससे आपका कंफर्म है कि एग्जाम में पूछा जाएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे ये प्रस्तुत जो है काव्यांश जो दी गई है, इस काव्यांश के रचयिता जो है वो क्या है, मीराबाई है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि विष का प्याला, विष का प्याला किसके द्वारा भेजा गया, तो विष का प्याला जो है राणा द्वारा जो है भेजा गया है, ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा, क्योंकि यहाँ पे साफ साफ जो है दिया गया है, ठीक है। चलिए अगले अगला प्रश्न के तेईस नंबर दिया गया है, मीरा ने प्रभु कौन है, तो मीरा के जो प्रभु है वो कौन है दोस्तों, कृष्ण है, ठीक है, मीरा के प्रभु जो है वो कृष्ण है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि पथिक का मन कहाँ विचरना चाहता है, तो बच्चों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सागर और गगन के बीच, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि वे आंखें कविता में किसान की पीड़ा के लिए किन्हें जिम्मेदार बताया गया, तो बच्चों इसका आंसर हो जाएगा व्यवस्था को, ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा।
अगला सवाल है कि आओ मिलकर बचाएं कविता में किस समाज की बुराइयों की ओर संकेत किया गया है? तो बच्चों इसका आंसर होगा आदिवासी समाज की ओर, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि अज्ञानी गुरुओं के शरण में जाने पर शिष्यों की क्या गति होती है? तो बच्चों इसका आंसर क्या हो जाएगा? अंत समय में पछताना पड़ता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि चंपा किसकी बेटी है? तो चंपा जो है वो सुंदर की बेटी है। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि घर की याद कविता में किसके मर्म का उद-, उद्घाटन है? तो किसके मर्म का उद्घाटन है बच्चों? ये हो जाएगा आंसर घर के, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि वे आंखें किसकी रचना है? तो वे आंखें किसकी रचना दोस्तों? ये सुमित्रा नंदन पंत का है, ठीक है, इसको आप लोग अच्छे से रट लीजिए, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, रिपीटेड क्वेश्चन है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपका गद्यांश दिया गया है, जिसमें आप देख सकते हैं ये जो गद्यांश दिया गया इस गद्यांश को आप लोगों को भली भांति पढ़ना है। चलिए इस रिलेटेड जो प्रश्न पूछे गए उसको देखते हैं। देखिए दिया गया है कि प्रस्तुत गद्यांश किस पाठ से लिया गया है? तो दोस्तों मैंने आपको कहा था कि विदाई संभार संभाषण से जो है यह पाठ से जो है ये पंक्ति ली गई है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा विदाई संभाषण। अगला है यहाँ माई लॉर्ड किसके लिए प्रयुक्त किया गया है? तो बच्चों इसका आंसर होगा लॉर्ड कर्जन, ठीक है, ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। अगला सवाल है विचरण समय करुणो, करुणोपादक उत्पादक जो है होता है, करुणोपादक जो है होता है क्योंकि दोस्तों उसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर हो जाएगा बिछड़ने के दुख से, ठीक है, बिछड़ने से दुख से होता है। तो ऑप्शन नंबर जो है या बिछड़ने से दुख होता है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है मियां नसीरुद्दीन किस विद्या की रचना है? तो बच्चों इसका आंसर होगा सब समस्तरणात्मक शब्द चित्र, ऑप्शन नंबर जो है बी सी जो इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि आठ करोड़ प्रजा के गिड़ गिड़गिड़ाहट गिड़गिड़ाकर विच्छेद ना करने की प्रार्थना पर आपने जरा भी ध्यान नहीं दिया, यहाँ किस ऐतिहासिक घटना की ओर संकेत किया गया है? तो बच्चों इसका आंसर हो जाएगा भारत ये बंगाल विभाजन की ओर, ठीक है, ये बंगाल विभाजन की ओर जो है संकेत किया गया है। ऑप्शन बी इसका सटीक आंसर होगा। अगला प्रश्न दिया गया छत्तीस नंबर कि अप्पू के साथ ढाई साल स्मरण किस फिल्म के शूटिंग के अनुभवों से संबंधित है? तो बच्चों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पथेर पंचाली, ठीक है, क्या होगा? पथेर पंचाली, ऑप्शन ए। अगला है कि अखबार अखबार नवीस का अर्थ है, अखबार नवीस का अर्थ क्या होता है बच्चों? पत्रकार, ठीक है, याद रखें ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि गलता लोहा की कहानी के लेखक है, तो गलता लोहा कहानी के लेखक कौन है? ये हो जाएगा शेखर जोशी, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि आत्मा का ताप किस विद्या की रचना है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आत्मकथा, ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला सवाल है कि प्रेमचंद का जन्म कब हुआ? तो प्रेमचंद का जन्म जो है 1880 में हुआ है, ऑप्शन नंबर जो है सी ए जो है इसका सही आंसर होगा। और कहाँ पर हुआ था दोस्तों, आपको याद रखना है लम्ही में हुआ था, ठीक है। लम्ही बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, इसको आप लोग अच्छे से याद करेंगे। प्रेमचंद का जन्म 1880 में हुआ था और लम्ही में हुआ था, इसको नोट कर लीजिए। अगला सवाल दिया गया है कि आलो आधारी पुस्तक किस भाषा में लिखी गई है? तो दोस्तों इसका आंसर आएगा बंगला भाषा में लिखी गई है, ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया कि बेबी हलदार को लिखने के लिए किसने प्रोत्साहित किया? तो बच्चों इसका आंसर आएगा तान, तांतुस ने किया था, ठीक है, तांतुस ने किया था, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि कुमार गंधर्व ने किसे चिट, चित्रपट संगीत के क्षेत्र में अनि देखिए अनभियुक्त सामग्री माना है? तो बच्चों इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा लता मंगेशकर को, ठीक है, इसको नोट कर लीजिए। अगला सवाल है राजस्थान का रजत बूंदे के रचनाकार है? तो बच्चों इसका आंसर आएगा अनुपम मिश्र, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला है कोई को रस्से से बांधने की क्रिया को कहा को क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं चिनाई, ठीक है, याद रखेंगे, इसको कहते हैं चिनाई, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल छियालीस नंबर दिया गया है कि बरकता का अर्थ है, तो बरकता का अर्थ होता है दोस्तों लाभ, जिसको हम लोग कहते हैं ना बरकत हो रहा है, यानी कि लाभ हो रहा है, तो ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर होगा लाभ। अगला सवाल दिया गया है कि बेमुरौवत का मतलब है, बेमुरौवत का मतलब होता है दोस्तों किसी का लिहाज ना करने वाला, ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि भारतीय गायकों के बिजोड़ लता मंगेशकर पाठ लिखा, तो इसका आंसर क्या था? तो बच्चों इसका आंसर आएगा कुमार गंधर्व ने, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया किसकी गायकी में अद्भुत सुरीलापन है? तो बच्चों इसका आंसर क्या हो जाएगा? लता मंगेशकर, ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल देखें दोस्तों दिया गया है लता मंगेशकर के पिताजी का नाम था, तो लता मंगेशकर के पिताजी का नाम क्या था दोस्तों? दीनानाथ मंगेशकर, ठीक है, देखिए मंगेशकर, तो ऑप्शन नंबर जो है बीस का सही आंसर होगा। तो निर्देश में लिखा है कि निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर जो है पूछे गए प्रश्न यानी कि प्रश्न संख्या एक से लेकर पांच तक का उत्तर देना है। देखिए आपका यहाँ पे जो है काव्यांश दिया गया है, इसको आप लोगों को ध्यान पर पढ़ना है और इससे रिलेटेड जो प्रश्न पूछे गए हैं ना, जो विकल्प दिए गए हैं उसको आप लोगों को सही चयन करना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे काव्यांश दिया गया है कि टूट सकते हैं मगर हम झुक नहीं सकते, सत्य का संघर्ष सत्ता से, न्याय लड़ता निरंकुशता से, अंधेरे ने दी चुनौती है, किरण अंतिम अस्त होती है, दीप निष्ठा का लिए निष्कंप, व्रज टूटे या उठे भूकंप, यह बराबर का नहीं है युद्ध, हम निहत्थे शत्रु है सज्ज और पशु बल हो उठा निर्लज। तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे जो है निर्लज दिया गया है, ठीक है, लास्ट दिया गया है और पशु बल हो सकता है निर्लज। इस प्रकार से ये जो काव्यांश दिया गया है इससे रिलेटेड जो प्रश्न पूछे गए हैं उसको देखते हैं। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले आप देख सकते हैं कि पहला प्रश्न दिया गया है कि सत्ता के साथ संघर्ष किसका होता है? तो सत्ता के साथ संघर्ष जो है सत्य का होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा, ठीक है।
अगला सवाल है कि निरंकुशता से कौन लड़ता है? निरंकुशता से जो है कौन लड़ता है बच्चों? तो इसका आंसर होगा न्याय लड़ता है। ऑप्शन बी इसका आंसर होगा। अगला सवाल है युद्ध में कौन निर्लज हो उठता तो उठता है? तो यहाँ पे युद्ध में जो है कौन निर्लज हो उठता है ये पूछा गया है, तो इसका आंसर होगा पशुबल। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर होगा। अगला सवाल चौथा नंबर दिया गया है कि शत्रु का पर्यायवाची होगा। तो शत्रु का पर्यायवाची शब्द क्या होगा बच्चों? तो शत्रु का होता है रिजू, सॉरी रिपु होता है। ठीक, ऑप्शन नंबर जो है ए इसका आंसर होगा। अगला है प्रस्तुत कविता का शीर्षक बताइए। तो प्रस्तुत कविता में ना ये क्या होगा कि सत्य के साथ संघर्ष को जो यहाँ पे दर्शाया गया है, तो इसका शीर्षक जो हो जाएगा वो होगा सत्य का संघर्ष। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर जो है बी इसका सही व सटीक आंसर होगा। इसको आप लोग नोट कर लीजिए और इसको एग्जाम से पहले रिवीजन आप लोग जरूर कर लीजिएगा। अगला देखिए दोस्तों, यहाँ पे दिया गया है छोटा सा आपका गद्यांश दिया गया है। यहाँ पे प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए तथा प्रश्न संख्या छह से लेकर दस का उत्तर दीजिए। ये जो गद्यांश आप लोगों का दिया गया, देखिए गद्यांश में जो है दो लाइन में आपको पढ़ के बताता हूँ। देखिए लिखा है कि भारतीय संस्कृति सबको खुशी और प्रसन्न रखना चाहिए, यह यह वसुधा की ही कुटुंब मानने में विश्वास रखती है। तो इस प्रकार से जो आपका गद्यांश दिया गया है, इस गद्यांश को आप लोगों को ध्यान पर पढ़ना है। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं इसके क्वेश्चन की ओर। देखिए यहाँ पे जो है इस गद्यांश का जो है पहला प्रश्न दिया गया है कि भारतीय संस्कृति वसुधा को क्या मानने में विश्वास रखती है। तो बच्चों इसका आंसर आएगा कुटुंब। ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है सी इसका आंसर होगा। अगला है भारतीय संस्कृति का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो भारतीय संस्कृति का मुख्य उद्देश्य होता है सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय, यानी कि सर्वजन जो है सुख संपन्न से रहे, यानी कि सभी लोग जो है सुख संपन्न से रहे। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि ईश्वर की भक्ति में किस तत्व का होना आवश्यक है? तो ईश्वर की भक्ति में जो है श्रद्धा का होना बहुत ही अति आवश्यक है। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि भारतीय संस्कृति जीवन का लक्ष्य क्या मानती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? यह हो जाता है आनंद, आनंद मानती है। ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है डी इसका आंसर होगा। अगला है प्रस्तुत गद्यांश का उचित शीर्षक दीजिए। तो गद्यांश में क्या है कि भारतीय संस्कृति की विशेषताओं को बताया गया है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा भारतीय संस्कृति की विशेषताएं। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा। अगला सवाल खंड ख में दी गई है कि निबंध का अंतिम भाग कहलाता है। निबंध का अंतिम भाग कहलाता है निष्कर्ष। ऑप्शन नंबर जो है डी इसका आंसर होगा। यानी कोई भी चीज किसी के बारे में अगर हम निबंध लिखते हैं, ठीक है, जैसे कि मान के चलिए आ गया कि झारखंड पर निबंध लिखिए, प्रकृति पर निबंध लिखिए, वातावरण प्रदूषण पर निबंध लिखिए, कंप्यूटर आज की दुनिया में महत्वपूर्ण साइंस एक महत्व है, तो ये भी एक निबंध लिखने के लिए कहता है। तो लास्ट में हम लोग क्या लिखते हैं, उसका निष्कर्ष निकालते हैं। निष्कर्ष मेरा इस तरह से हुआ, ये हुआ, फलाना हुआ, तो इस प्रकार से हम निष्कर्ष निकालते हैं ना। तो ये निबंध का जो अंतिम चरण हो जाएगा या अंतिम भाग होगा वो निष्कर्ष कहलाता है। इसको आप लोग नोट कर लीजिए, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला सवाल है कि निबंध का एक अति आवश्यक गुण है। तो निबंध का एक अति आवश्यक कौन गुण है? तो ये हो जाएगा मौलिकता। ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही व सटीक आंसर होगा।
अगला सवाल है कि प्रार्थना पत्र में आपका विश्वासी लिखने के बाद किसका हस्ताक्षर होना चाहिए या किसका हस्ताक्षर होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों जो आवेदन लिख रहा है उसका हस्ताक्षर होना चाहिए, यानी कि प्रेषक का होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि सर्वप्रथम मुद्रण का प्रारंभ कहाँ हुआ था? तो इसका आंसर है दोस्तों चीन में हुआ था। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि फिल्में जनसंचार के किस माध्यम के अंतर्गत आता है? तो इसका आंसर आएगा दृश्य श्रव्य माध्यम, यानी कि देखकर देख, देखना सुनना ये सभी आते हैं। यानी किसी भी फिल्म जो है उसका जनसंचार जो है, यानी किसी भी फिल्म का जो हम लोग देखते हैं तो देखते भी हैं और उसके बाद सुनते भी हैं, देखना सुनना साथ साथ होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा दृश्य श्राव्य माध्यम, ऑप्शन नंबर डी इसका सटीक आंसर होगा। अगला है मीडिया की भाषा में बीट कैसे कहते हैं? तो बीट कैसे, कैसे किसे कहते हैं? तो बच्चों इसका आंसर हो जाएगा संवाददाताओं के बीच कार्य विभाजन को जो है बीट कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि संचार शब्द का उत्पत्ति, संचार शब्द की उत्पत्ति यहाँ पे लिखा है कि चर शब्द से हुई है। तो यानी कहता है कि चर शब्द से हुई है, चर का घर, चर का अर्थ होगा। तो चर का क्या अर्थ होगा दोस्तों? चर का होता है चलना। तो ऑप्शन नंबर जो है बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है विद्यालय में अवकाश हेतु दिए गए आवेदन में किसे संबोधित किया जाता है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा प्रधानाचार्य को जो है संबोधित किया जाता है, प्रिंसिपल को संबोधित किया जाता है, यानी कि हेडमास्टर को संबोधित किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा। अगला है कि आलेख एक विद्या है, तो आलेख क्या है? आलेख जो है गद्य लेखन विद्या है, ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला है कि फीचर में तथ्यों की प्रस्तुति का ढंग होता है, तो इसका आंसर होगा मनोरंजक होता है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल जो है यहाँ पे छोटा सा जो है काव्यांश दी गई है, आप इसको पढ़ें तो ये जो है आपका बुक से लिया गया है, जिसमें दिया है कि प्रतिक्षण न्यूनतम वेश बनाकर रंग बिरंग निराला रवि के सम्मुख थिरक रही है नभ में वरिदमाला, नीचे नील समुद्र मनोहर ऊपर नील गगन है, घर पर बैठ बीच में बिचरू यही चल चाहता मन है। तो इस प्रकार से जो आपका काव्यांश दिया गया है। अब इससे रिलेटेड जो प्रश्न पूछेगा उसको देखते हैं। देखिए यहाँ पे पहला ही प्रश्न 21 नंबर दिया गया कि प्रस्तुत पंक्तियों के कवि कौन है। देखिए बच्चों मैंने पहले भी आप लोगों को कहा था कि हिंदी में जितने भी कविता हैं उनके कवि हैं, जितने भी लेखक कहानी है उनके लेखक, जितने भी निबंध है निबंधकार, उन सभी का नाम आप लोग याद रखिएगा क्योंकि एग्जाम में ये पूछा ही जाता है, इसलिए आप इसको आप लोग हंड्रेड परसेंट श्योर होकर याद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है प्रस्तुत पंक्ति की जो कवि है ये है राम, राम, राम नरेश त्रिपाठी, ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया कि प्रतिक्षण नूतन वेश कौन बदल रहा है? तो नूतन वेश कौन बदल रहा है? तो ये हो जाएगा वरिद माला बदल रहा है, क्योंकि इसमें जो है आपका काव्यांश में साफ साफ दिया गया है। यहाँ देख सकते हैं लिखा है कि प्रतिक्षण नूतन वेश बनाकर रंग बिरंग निराला, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? रंग बिरंग निराला। उसके बाद यह है कि रवि के सम्मुख थिरक रही है नभ में वरिद माला, तो कौन बदल रहा है? तो वरिद माला ना बदल रहा है, तो यही आपका आंसर हो गया। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा बाईस का, ठीक है, नोट कर लीजिए। अगला है रवि के सम्मुख थिरक रही है नभ में वरिदमाला, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो इसमें दोस्तों यह जो है मानवीकरण अलंकार है, क्योंकि मानव जो है रंग बदल रहा है, तो ये हो जाएगा मानवीकरण। ऑप्शन नंबर जो है डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कबीर के अनुसार ईश्वर की प्राप्ति कैसे संभव है? तो कबीर के अनुसार जो है ईश्वर की प्राप्ति जो है सहज भक्ति द्वारा जो है की जा सकती है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला है लोग मीरा को क्या कहते हैं? तो लोग मीरा को जो है वो बाबरी कहते हैं। क्या कहते हैं? बाबरी। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि घर की याद कविता कवि के किस दौरान लिखी है? तो बच्चों इसका आंसर आएगा जेल प्रवास। जेल प्रवास यानी कि जेल में जब वो गया था तभी उन्होंने जो है इस कविता को लिखा है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा जेल प्रवास। अगला प्रश्न है कि त्रिलोचन की चश्मा काले काले अक्षर नहीं चिन्हती कविता किसके अंतर्विरोधी को उजागर करती है? तो इसका आंसर जाएगा शिक्षा व्यवस्था को उजागर कर रही है। तो ऑप्शन नंबर जो है बीस का सही आंसर होगा। अगला है कहाँ तो कहाँ तो तय था चिराग हो हरेक घर के लिए, पंक्ति में कवि ने किस ओर इशारा किया है? तो यह किया है स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद की खुशियों की ओर जो है यह जो है इशारा किया है, यह जो है संकेत दी है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल उनतीस नंबर दिया गया है, कहता है कि अक महादेवी किसकी अन्य भक्त है? तो ये किसकी अन्य भक्त है? तो इसका आंसर जाएगा चन्न मल्लिक मल्लिका अर्जुन, ठीक है, मल्लिका अर्जुन। ऑप्शन नंबर जो है डी इसका सही आंसर होगा चन्न मल्लिका अर्जुन। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। अगला सवाल तीस नंबर दिया गया है कि आओ मिलकर बचाएं कविता मूल रूप में किस भाषा में लिखी गई है? तो इसका आंसर जाएगा संथाली भाषा में लिखी गई है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल आपका छोटा सा ध्यान दिया गया है, जिसमें यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है कि प्रश्न संख्या इकतीस से तैंतीस तक का गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्न का उत्तर देना है। देखिए इस गद्यांश को आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिए। यहाँ पे देखिए एक लाइन में आपको पढ़ के बताता हूँ। देखिए लिखा है श्रीनगर की इसी यात्रा में मेरी भेंट प्रख्यात फ्रे, फ्रेंच फोटोग्राफर हेनरी कार्तिये बेसरांस से हुई। तो इस गद्यांश को ना आप लोग पढ़ लीजिए। चलिए इससे रिलेटेड जो प्रश्न पूछेगा उसको देखते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे इकतीस नंबर सवाल दिया है कि प्रस्तुत गद्यांश किस पाठ से लिया गया है? तो यह पाठ जो है आत्मा का ताप, ठीक है, आत्मा का ताप से जो है ली गई है, इसको नोट कर लीजिए। अगला है किसकी भेंट प्रख्यात फ्रेंच फोटोग्राफर हेनरी कार्तिये ब्रेनसांस से हुई है? तो बच्चों इसका आंसर जाएगा सैयद हैदर राजा की, ठीक है। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा, क्योंकि यह जो आत्मा किताब के जो लेखक है ना, तो वो कौन है? सैयद हैदर राजा जी हैं। तो ये राजा की, इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न दिया गया है कि लेखक के चित्रों में किसका अभाव है? तो इसका आंसर आएगा रचना का अभाव है। तो ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि स्पीति के इतिहास का एक बड़ा कारक क्या है? तो इसका आंसर आएगा स्पीति का अलभ्य भूगोल। ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि गलता लोहा का मोहन किसका चहेता शिष्य था? तो इसका आंसर होगा त्रिलोक सिंह का जो है चहेता शिष्य था। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि भारत माता पाठ के किस पुस्तक का अंश है? तो बच्चों इसका आंसर हो जाएगा हिंदुस्तान की कहानी का अंश है। तो ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि दूध का दाम किसकी रचना है? तो दूध का राम जो है, सॉरी दूध का दाम जो है यह प्रेमचंद की रचना है। और दोस्तों प्रेमचंद ने ही गौशाला लिखा था जो कि काफ़ी मशहूर था। और इसको आप लोग नोट कर लीजिए कि दूध का जो दाम है ना, ये जो पाठ है, ये रचना जो है किसने लिखी है? तो प्रेमचंद में, प्रेमचंद ने लिखी है, मुंशी प्रेमचंद। इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा, प्रेमचंद रहेगा या आप किसी किसी को आंसर में जो है मुंशी प्रेमचंद रहेगा, तो वो आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला सवाल दिया गया कि मियां नसरुद्दीन किस्म कसम किस्म किस्म के रोटी बनाने का इल्म किससे सीखा था? तो इसका आंसर आएगा दोस्तों वालिद उस्ताद से। ऑप्शन नंबर जो है बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया कि सत्यजीत राय की फिल्म पाथेर पंचाली में इंदिरा ठाक ठाकुरून की भूमिका किसने निभाई है? तो बच्चों इसका आंसर आएगा चुन्नी वाला देवी, ठीक है, चुन्नी वाला देवी ने जो है भूमिका निभाई है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल चालीस नंबर दिया गया है कि विदाई स्मरण शीर्षक निबंध का शैली क्या है? तो बच्चों इसका आंसर देखिए, विदाई स्मरण में जो है, ठीक है, तो शीर्षक निबंध का जो जो शैली है वो है व्यंग्यात्मक है, ठीक है, तो व्यंग्यात्मक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो है इकतालीस नंबर दिया गया कि लता मंगेशकर के गाने में उच्चारण की क्या विशेषताएं हैं? तो इसका आंसर आएगा नादमय उच्चारण है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि कुई की चिनाई करने के लिए किस घास का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर आएगा खीप घास का जो है उपयोग किया जाता है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि पालर पानी किसे कहते हैं? तो पालर पानी जो है कहते हैं बरसात से मिलने वाला पानी को, ठीक है, ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। अगला है कि आलो आधीरे आधारी गद्य किस विद्या की रचना है? आलो आधारी गद्य जो है यह दोस्तों आत्मकथा है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि बेबी हलदार का क्या कार्य करती है? तो बेबी हलदार क्या कार्य करती है? तो बेबी हलदार जो है घरेलू नौकरानी का जो है कार्य करती है, काम करती है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा।
अगला सवाल है इस कि शास्त्रीय संगीत में किसका अस्थायी भाव होता है? तो बच्चों इसका जो आंसर होगा ये हो जाएगा गंभीरता का जो है ये भाव होता है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला है पूर्व के संगीत में किसका एकाधिकार था? तो इसका आंसर हो जाएगा शास्त्रीय संगीत का एकाधिकार था। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला है कबीर किस शाखा के कवि थे? तो कबीर जो है वे निर्गुण शाखा के कवि थे। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि मीरा के प्रथम पद में मीरा की क्या परिछलित होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर हो जाएगा, सॉरी यहाँ पे हो जाएगा भक्ति का भी और प्रेम दोनों का हो जाएगा, इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दोनों का। अगला प्रश्न दिया गया कि मीरा की भक्ति पूरित है, तो मीरा की भक्ति जो है श्रद्धा और विश्वास से दोनों से जो है पूरित है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। ठीक है,
सवाल जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट का दिया गया है कि कलकत्ते पर बजर गिरे में बजर गिरे द्वारा क्या प्रकट होता है? तो बच्चों इसका आंसर हो जाएगा शोषक वर्ग के प्रति आक्रोश। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल दिया गया कि लता मंगेशकर का प्रसिद्धि चित्रपट गायन सर्वप्रथम किस पर था? तो इसका आंसर हो जाएगा बरसात पर। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही सटीक आंसर होगा। नेक्स्ट दिया गया है कि चित्रपट संगीत का मुख्य गुण धर्म क्या है? तो इसका आंसर होगा चल चप चपलता। ठीक है, चपलता, ऑप्शन नंबर जो है एक ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि साहब के पास काम करने के लिए बेबी को किसने लगवाया था? तो इसका आंसर होगा सुनील ने लगवाया था। ऑप्शन ए जो है इसका सही और सटीक आंसर होगा। अगला सवाल पांचवा नंबर दिया गया कि आवेदन का प्रारंभ करते हैं, तो आवेदन का प्रारंभ किससे करते हैं? तो सेवा में। ठीक है, जैसे हम लिखते हैं ना सेवा में श्रीमान प्रधानाध्यापक, श्री सेवा में प्रखंड पदाधिकारी, इस तरीके से हम जो है लिखते हैं, आवेदन पत्र को लिखते हैं, तो हम सेवा में से जो, जो है प्रारंभ करते हैं। तो ऑप्शन ए जो इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि निकट संबंधी को हमें क्या लिखते हैं? निकट संबंधी को हमें क्या लिखते हैं? तो दोस्तों औपचारिक पत्र लिखते हैं। ठीक है, अनौपचारिक पत्र, इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा, अनौपचारिक पत्र लिखते हैं, जो कि हम निकट सगी संबंधी को जो हम पत्र लिखते हैं ना, तो उसमें हम क्या लिखते हैं? अनौपचारिक पत्र लिखते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि उपहार प्राप्ति पर हम देते हैं, तो उपहार प्राप्ति पर हम क्या देते हैं? उसे थैंक यू कहते हैं, धन्यवाद देते हैं। यानी दोस्तों अगर मान के चलो आपको कोई गिफ्ट दे रहा है, ठीक है, कोई उपहार दे रहा है, उसको हम क्या कहेंगे? उसको हम धन्यवाद ना कहेंगे, उसको हम क्या करेंगे? धन्यवाद कहेंगे कि उन्होंने जो है हमें गिफ्ट दिया है, तो उसको हम लोग धन्यवाद कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल दिया गया है कि आमंत्रण पत्र द्वारा हम किसी को, तो हम किसी को क्या करते हैं? तो हम किसी को आग्रह पूर्वक बुलाते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही और सटीक आंसर होगा। अगला सवाल है कि संपादक के नाम पर नाम पत्र कौन लिखता है, यानी कि संपादक के नाम पत्र कौन लिखता है? तो बच्चों इसका आंसर होगा समाचार पाठक लिखता है। ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा।
अगला सवाल यहाँ पे देखिए दसवां नंबर दिया गया है कि रेडियो प्रसारण की क्या कमी है। तो रेडियो प्रसारण की कमी जो है दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्रसारण की प्रतीक्षा करनी पड़ती है, कार्यक्रम पूरा सुनना पड़ता है, कार्यक्रम के बीच में छोड़ना संभव नहीं, सभी सही है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या है, ये तीनों जो कारण दर्शाए गए हैं ना रेडियो के प्रसारण की कमी को, तो ये तीनों जो है सही है। तो इसलिए बच्चों इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ये सभी जो है सही है, ठीक है, ये सभी कारण जो है दर्शाया जा रहा है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। नेक्स्ट सवाल दिया गया है कि वृत्तांत के समानार्थी शब्द है, तो वृत्तांत के जो है समानार्थी शब्द क्या हो जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा वितरण, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि स्पीति में जुलाई में तापमान कितना रहता है, इसका आंसर हो जाएगा पंद्रह डिग्री सेल्सियस रहता है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला है नमक का दरोगा, नमक का दरोगा पाठ में न्याय के मैदान में किसकी जीत हुई, तो इसका आंसर होगा लोभ का जो है जीत हुई है, ऑप्शन नंबर जो है बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि मियां नसरुद्दीन किस मोहल्ले में रहते थे, तो बच्चों इसका आंसर होगा गदैया, ठीक है, गदैया मोहल्ले में रहते थे, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि पढ़ाई के संबंध में ज्ञात देते समय कृष्णा सोबती ने नसरुद्दीन की तुलना किससे करती है, इसका आंसर आएगा सुकरात से करती है, ठीक है, सुकरात से करती है, ऑप्शन नंबर से इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि तातू ने बेबी को एक दिन का एक दिन का क्या चीज दी, तो एक दिन का क्या चीज दी है बच्चों, तो उन्होंने दिया कॉपी पेन, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही और सटीक आंसर होगा। अगला सवाल है कि मैं कगारे का वृक्ष हो रहा हूँ, ना मालूम कब गिर पड़ूं, ये शब्द किसके हैं, तो इसका आंसर आएगा मुंशी वंशीधर का है, ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि पंडित जी ने दरोगा को उधड़व लड़का माना जब उसने, तो जब उसने क्या किया था, जब उसने गिरफ्तार किया था, तो ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही व सटीक आंसर होगा, ठीक है। अगला सवाल है कि अप्पू के साथ ढाई साल के लेखक हैं, तो अप्पू के साथ ढाई साल के लेखक हैं, तो ये जो है ना कहानी का पाठ ये शीर्षक है, ठीक, कोई जो है कहानी का ये शीर्षक है अप्पू के साथ ढाई साल के जो लेखक है ना वो कौन है, तो इसका आंसर हो जाएगा सत्यजीत राय, ऑप्शन नंबर जो है बी इसका सही व सटीक आंसर होगा, ठीक है। अगला सवाल है कि पाथेर पंचाली का प्रमुख पात्र है, तो इसका आंसर दोस्तों यह जो है अप्पू, अप्पू जो है ये प्रमुख पात्र है, ऑप्शन ए जो इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि साउंड रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिस्ट का नाम था, तो यहाँ पे देखिए रिकॉर्डिस्ट का क्या नाम था बच्चों, जो साउंड रिकॉर्डिस्ट था उसका नाम क्या था, उसका नाम था भूपेन, जो कि भूपेन देखिए किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए में दिया है, तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर होगा, ठीक है। अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि फिल्मकार को कौन परेशानक परेशान करता था, तो यहाँ पे जो है फिल्मकार को जो है यानी कि जो फिल्मकार है डायरेक्टर है, ठीक है, तो उसको जो है कौन परेशान करता था, तो उसको जो है परेशान करता था धोबी, ऑप्शन नंबर जो है डी इसका सही और सटीक आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिए दोस्तों दिया गया है कि किसका पानी अमृत जैसा मीठा होता है, तो दोस्तों यहाँ पे कुएं का पानी, कुएं का पानी जो है अमृत जैसा मीठा होता है, ऑप्शन बी जो है इसका सही और सटीक आंसर होगा। अगला सवाल है कि कुएं खोदने वाले कहलाते हैं, तो कुएं खोदने वाले जो है कहलाते हैं वो क्या कहलाते हैं, चेलबांजी कहलाते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि कक्षा में विलंब से पहुंचने पर उसे आवेदन देते हैं, उसे किस प्रकार, किसको आवेदन देते हैं? तो वो जो है क्लास टीचर को देते हैं, ठीक है, क्लास टीचर को ना देते हैं, नहीं, वो अध्यापक को देते हैं, ठीक है, याद रखेंगे हेडमास्टर को देते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो है बी इसका सही सटीक आंसर होगा। चलिए अगला सवाल दोस्तों यहाँ पे देखिए दोस्तों दिया गया है कि संबंधियों को लिखा जाने वाला पत्र कहलाता है। तो देखिए संबंधियों को अभी मैंने जस्ट अभी बताया कि सगे संबंधियों को जो है यानी नज़दीकी संबंधों को अगर पत्र लिखते हैं ना तो वह पत्र क्या कहलाता है, अनौपचारिक पत्र कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही व सटीक आंसर होगा। अगला सवाल है कि नमक का दरोगा पाठ में दरोगा का स्वभाव किस प्रकार का था? तो ये दरोगा का जो स्वभाव था वह स्वाभानी, स्वाभा, स्वाभिमानी था, ठीक है। तो ये हो जाएगा स्वाभिमानी, ऑप्शन नंबर जो है बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि अप्पू के साथ ढाई साल पाठ के लेखक का क्या नाम था? तो अब मैंने अभी जस्ट बताया सत्य, सत्यजीत राय, ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही और सटीक आंसर होगा। चलिए अगला सवाल दोस्तों यहाँ पे दिया गया है कि भारतीयों ने ईश्वर के बाद महाराज एडवर्ड को किसका दर्जा प्रदान किया? तो इसका आंसर होगा राजा का जो है दर्जा प्रदान किया था, ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि नींद के आलस्य के कारण अक महादेवी के अनुसार मानव का क्या भूल जाता है? तो मानव का क्या भूल जाता है? मानव का जो है कार्य करना भूल जाता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही व सटीक आंसर होगा। अगला सवाल है, कहता है कि कवित्री महादेवी मा, मानव को किस अवसर का लाभ उठाने के लिए कहती है? तो इसका आंसर आएगा शिव भक्ति का जो है लाभ उठाने को कहती है, तो ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला है कि सहमी सी चुप में जकड़े जाना बुरा तो है, वे कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पे जो है मैं जो है इसमें कौन कौन से अलंकार है, जो ये पंक्ति दी गई है, ये, ये जो वाक्य दिया गया है कि सहमी सी चुप में जड़ जकड़े जाना बुरा तो है, तो ये जो पंक्ति दी गई ना, तो इसमें से कौन सा अलंकार ये है इसे पूछा गया है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या है, ये उपमा अलंकार को दर्शा रहा है, इसलिए ऑप्शन नंबर जो ए इसका सही व सटीक आंसर होगा, ठीक है। अगला सवाल दिया गया कि जामुन का पेड़ पाठ का लेखक कौन है? तो बच्चों इसका आंसर आएगा कृष्णन चंदन, ठीक, कृष्ण चंदन, ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा कृष्ण चंदन, ठीक है। इसको आप लोग नोट कर लीजिए और इसको आप लोग एग्जाम से पहले ना रिवीजन जरूर कर लीजिएगा। और बच्चों आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने सभी दोस्तों में जितने भी Whatsapp Group में है, फेसबुक ग्रुप में है, सभी के साथ शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में जो मैराथन आप लोगों को बताने वाला हूँ, अगर आप इसको अच्छे से रिविजन कर लेते हैं तो दोस्तों मैं सौ फीसदी मैं कहूँगा कि आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है। इसको आप लोग अच्छे से रिविजन जरूर कर लीजिएगा। अगर आपकी तैयारी ये कुछ भी नहीं है, इसको पढ़कर आप सिर्फ एग्जाम में बैठोगे तो आपका पास मार्क्स तो गारंटी है, ठीक है। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल देखिए चौंतीस नंबर दिया गया है कि नेहरू जी जब जलसों में जा, जाते थे तो उनके चर्चा का विषय होता था, उनके चर्चा का विषय क्या होता था? भारत पर, ठीक है, भारत देश पर जो है चर्चा का विषय होता था। तो ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा।
अगला सवाल है कि लेखक सैयद हैदर राजा नागपुर में परीक्षा के परीक्षा में प्रथम आए, तो किस परीक्षा में, यानी कि कहाँ पे जो है, ठीक है, ये किस परीक्षा में जो है प्रथम आए थे, स्कूली परीक्षा में, ठीक है, याद रखेंगे यह जो स्कूली परीक्षा में जो है प्रथम आए थे, तो ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा। चलिए अगला सवाल छत्तीस नंबर दिया गया है कि इंटरनेट पर उपलब्ध हिंदी का वह कौन समाचार है जो प्रिंट रूप में नहीं है, तो प्रिंट रूप में कौन सा पत्रकार नहीं है, तो बच्चों इसका आंसर आएगा प्रभाशाली, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, प्रभा साक्षी, प्रभा साक्षी जो है ये क्या है, प्रिंट के रूप में नहीं है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि विदाई संभाषण पाठ के लेखक हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा बाल मुकुंद गुप्त, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि बाल मुकुंद गुप्त के पिताजी का क्या नाम था, तो इसका आंसर हो जाएगा लाला पूर्णमल, ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि स्पीति में स्पीति में प्रति वर्ग मील कितने लोग रहते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा चार लोग, ऑप्शन नंबर जो है डी इसका सही आंसर होगा। अगला है स्पीति में कितने महीने भयंकर ठंड पड़ती है, तो दोस्तों यहाँ पे ये पूछा गया स्पीति जो है ना, स्पीति में कितने महीने, ठीक है, तो कुल कुल कितने महीने जो है भयंकर जो है ठंड पर ठंडक पड़ती है, तो दोस्तों वहां पे पड़ता है आठ से नौ महीना तक, ठीक है, ये जो है कुल आठ से नौ महीना तक जो है एकदम पूरा जो है कड़क जो है ठंडा पड़ता है, भयंकर ठंडा पड़ती है, तो ऑप्शन सी जो इसका सही आंसर सटीक आंसर होगा। अगला सवाल दिया कि स्पीति के लोगों की जीविका का मुख्य साधन क्या है, यानी कि जीविका का जो है मुख्य साधन क्या है बच्चों, उसका आंसर हो जाएगा कृषि, कृषि जो है उसका मुख्य साधन है, ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि लेखक को बचपन में समस्याओं का सामना करना पड़ा क्योंकि क्योंकि वे जो है उनके माता-पिता की मृत्यु हो गई थी, इसलिए जो है समस्याओं का सामना बचपन में ही उनको करना पड़ा था, तो ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया कि कार्य परायणता तथा कर्तव्य निष्ठा का वंशीधर पर प्रभाव पड़ा, उसे मिला, तो उसे क्या जो मिला था, उसे जो है दंड मिला, ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि बहुसंख्यक सोना के प्रमुख अकेले अविचलित व्यक्ति का व्यवहार कैसा था, तो इसका आंसर आएगा अलौकिक, अलौकिक वीर के तरह जो है व्यवहार था, ऑप्शन नंबर जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि लेखिका को मियां नसीरुद्दीन ने क्या समझा, तो उसको जो है क्या समझा था, उसको पत्रकार समझा था, ऑप्शन नंबर जो है इसका सही आंसर होगा। अगला है कि प्रेमचंद का जन्म कब हुआ था, तो प्रेमचंद का जन्म जो है 1880 ईस्वी में हुआ था। मैंने कई बार आप लोगों को बताया था और मैंने कहा था कि ये वाला एग्जाम में आ सकता है, इसको आप लोग रिविजन जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल दिया कि करबला क्या है, तो करबला जो है वो नाटक है, ठीक है, करबला क्या है, एक नाटक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया कि आत्मा आत्मा अवलंबनम, ठीक है, आत्मा अवलंबनन शब्द का अर्थ है, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों अपना बल, ठीक है, ये हो जाएगा ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया कि, कि बरकता का अर्थ है, तो बरकता का अर्थ होता है लाभ, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि वार्षिक परीक्षा में किसका नंबर कट गया है, तो कट काट लिया गया, तो देखिए यहाँ पे वार्षिक परीक्षा में किसका नंबर जो है कट काट लिया गया, तो इसका आंसर हो जाएगा अमित का। अमित का जो है वार्षिक परीक्षा में जो है नंबर कट गया था, ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया कि रजनी कैसी नारी है, तो रजनी जो है वो अन्याय सहने वाली नारी है, तो सॉरी यहाँ पे क्या हो जाएगा, अन्याय सहने वाली नारी है, साहसी नारी है और उच्च विचार वाली नारी है, तो इसमें से सभी ऑप्शन जो है सही होगा, इसलिए ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि जामुन का पेड़ किसकी रचना है, तो जामुन का जो पेड़ है वो अरुण उदय की रचना है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि जामुन का पेड़ किसी किसकी रचना है, यानी कैसी रचना है, तो दोस्तों यहाँ पे मैंने अभी जस्ट बताया कि यह जो रचना है वो अरुण उदय की है, लेकिन ये कैसी रचना है, तो यह जो है हास्य व्यंग रचना है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर सही आंसर होगा, तिरपन का सही आंसर ए होगा, हास्य व्यंग। अगला सवाल दिया गया कि हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट में पेड़ काटने वाले का मामला क्यों पहुंचा, तो दोस्तों इसका आंसर होगा पेड़ फलदार था इसलिए पहुंचा था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि जामुन का पेड़ पाठ में कवि किस उपमान से शोभित था, तो इसका आंसर होगा ओस, ओस से शोभित था, ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि देश भर में किसकी समस्याएं एक जैसी थी, तो इसका आंसर दोस्तों कर्जदारों की समस्याएं एक जैसी थी, ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि सैयद हैदर रजा को छात्रवृत्ति किस सन में मिली थी, यानी किस ईस्वी में मिला था, तो इसका आंसर होगा 1943 में जो है उसे छात्रवृत्ति मिला था, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि सीधे बरस, बरसात से मिलने वाला पानी क्या कहलाता है, तो उसको हम लोग कहते हैं पॉलर पानी, ठीक है, क्या कहते हैं, पॉलर पानी, ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि जैस जैसलमेर जैसलमेर में 200 वर्ष पूर्व पालीवाल ब्राह्मणों और किसके हाथों से कुइयां बनी थी, तो बच्चों इसका आंसर आएगा मेघवालों के हाथों से जो है कुइयां बनी थी, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला है कि धाड़रो, ठीक है, धाड़रो धड़धड़ो, धाड़रो धड़धड़ो के विभिन्न नाम है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, दोनों का, यानी कि खड़ी और खड़िया, तो धाधड़ों का हो गया ये हो गया खड़ी और धड़धड़ों का हो गया खड़िया, ठीक है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा दोनों का, ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल इकसठ नंबर दिया गया है कि किसी को बुलाने हेतु लिखा जाने वाला पत्र कहा जाता है, तो लिखा जाना लिखा जाने वाला पत्र कहलाता है आमंत्रण पत्र, ठीक है, किसको कहते हैं, आमंत्रण पत्र, यानी कि किसी को हमको बुलाना है, किसी भी फंक्शन में उसको हम बुलाएंगे तो उसको हम आमंत्रण पत्र देंगे ना, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि माता जी को लिखा जाने वाला पत्र शुरू करते हैं, तो शुरू किससे करते हैं, तो लिखते हैं आदरणीय माता जी, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर जो है बीस का सही आंसर होगा।
अगला है स्पीति में बारिश पद की कौन सी विद्या है? इसका आंसर आएगा यात्रा वृत्तांत जो है, ठीक है, यानी कि यात्रा के बारे में वितरण वितरण किया गया है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है स्पीति का क्षेत्रफल है, स्पीति का क्षेत्रफल जो है 2155 वर्ष मील है, ठीक है, यानी कि 2155 वर्ष मील है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि राजस्थान का रजन बुंदे गद्य की कौन सी विद्या है? इसका आंसर आएगा निबंध, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला है कि जामुन का पेड़ कहाँ था? तो जामुन का पेड़ जो है सेक्रेटरियल के लॉन में था, ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है डी इसका सही आंसर होगा। अगला है आदमी किस पेड़ के नीचे दबा था? तो इसका आंसर आएगा जामुन के पेड़ के नीचे दबा था, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि जामुन का पेड़ गिर कैसे गया? तो जामुन का पेड़ जो है किस प्रकार से गिरा था? तो दोस्तों इसका आंसर आएगा आंधी से, ठीक है, आंधी के आने से जो है गिरा था, तो इसलिए इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए आंधी से जो है जामुन का पेड़ गिरा था। अगला सवाल दिया गया कि चंपा को किस बात का ज्ञान नहीं है? तो इसका आंसर आएगा अक्षरों का, चंपा को जो है अक्षरों का ज्ञान नहीं है, ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों सत्तर नंबर दिया गया है कि चंपा काले काले अक्षर नहीं चिन्हती कविता में कवि का नाम क्या है? तो बच्चों इसका आंसर आएगा नीलोचन, ठीक है, इस कविता का नाम क्या है? इस कविता का नाम तो मैंने अभी जस्ट बताया ना कि चंपा को काले काले अक्षर नहीं चिन्हती, और इसके जो कवि है ना वो है नीलोचन, जो कि ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही और सटीक आंसर होगा, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि यहाँ दरख्तों के साए में धूप लगती है में कौन सा अलंकार है? तो बच्चों इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जो है सही आंसर होगा विरोधाभास अलंकार है, ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि मुट्ठियां मुट्ठियां भींच कर, ठीक है, मुट्ठियां भींच कर वक्त निकालने को बुरा कहा गया है, क्योंकि क्योंकि दोस्तों इसका आंसर आएगा मनुष्य इससे अपनी इच्छा अनुसार कार्य नहीं करता है, तो ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि मुर्दा शांति, मुर्दा शांति का क्या अर्थ है? तो मुर्दा शांति का अर्थ होता है निष्क्रियता, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि जो व्यक्ति एक ढेरे पर चलता है उसका जीवन किसके समान होता है? तो उसका आंसर हो जाएगा वह जो है मशीन के समान होता है, ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि जो चीजों से उठती अथेपन अंधेपन को भाप पर दुलक जाती है, यानी कहता है जो चीज़ों से उठती अंधेपन की वहाँ पर धुलक जाती है वह कौन सा अलंकार है? तो यह बच्चों रूक अलंकार है, ठीक है, इसको नोट कर लीजिए, ये क्या है? रूक अलंकार, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि नई वेश भाषा को क्या कहते हैं? तो नई वेश भाषा को कहते हैं H T M L, option number जो है ए इसका जो है सही आंसर होगा। एच टी एम एल में क्या होता है कि ये कंप्यूटर बेस पर जो है काम करती है और ये कंप्यूटर बेस पर ही इसका कोडिंग का काम होता है एच टी एम एल इसको, ठीक है, इसको आप नोट रखिएगा। अगर दोस्तों एग्जाम में यह पूछ दिया जाए कि एच टी एम एल का प्रयोग किस प्रकार किया जाता है, तो दोस्तों आपको याद रखना है कि कंप्यूटर पर कोडिंग का काम किया जाता है, ठीक है, इसको आप लोग नोट कर लीजिए। अगला सवाल दिया गया कि प्रकृति हमारा क्या है, प्रकृति जो है हमारी क्या है, प्रकृति हमारी माँ है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि कौन अत्यंत उदार एवं दयालु है, तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी जो है प्रकृति। प्रकृति क्या है, यह उदार एवं दयालु दोनों है। ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा। अगला है कि आलो अंधारी, आलो अधारी शीर्षक के लेखक हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा Baby Haldar. Option number C इसका सही आंसर होगा, क्योंकि दोस्तों आलो अधारी शीर्षक के जो लेखक हैं वो बेबी हलदार हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला है कि प्रेमचंद का जन्म कहाँ हुआ था, तो दोस्तों लम्ही में हुआ था, मैंने कई बार आप लोगों को बताया हुआ है। ऑप्शन बी जो इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल देखिए दिया गया है कि बेमुरावत, ठीक है, बेमुरावत का मतलब है, तो बेमुरावत का मतलब होता है दोस्तों किसी का लिहाज ना करने वाला, ठीक है, जिसको हम लोग कहते हैं बेमुरावत, जैसे हम लोग इसको कहते हैं ना, ये गाली गलौज के संपर्क में आता है, तो इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर होगा, किसी का लिहाज ना करने वाले को हम लोग बेमुरावत कहते हैं, ठीक है। चलिए अगला सवाल दिया गया है कि अलो अलोपीदीन, अलोपीदीन स्तंभित क्यों रह गए, तो कि इसका आंसर हो जाएगा हिरासत में लेने की बात सुनकर जो है वो अचंभित रह गए थे या स्तंभित रह गए थे। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि पंडित अलोपीदीन इन आप अपने इलाके में क्या थे, अपने इलाके में क्या थे बच्चों, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो इसका सही आंसर होगा, प्रतिष्ठित जमींदार थे। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि मीरा ने छाछ रूपी सारहीन तत्वों को छोड़ दिया, इससे तात्पर्य है, इससे क्या तात्पर्य है, तो दूध को भक्ति रूपी मथनी से माथना। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि मीरा रोती है क्योंकि, मीरा जो है रोती है क्योंकि वह जो है वो लोगों को मोह माया में लिप्त देखती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि पथि पथिक कविता कि में आकाश में सूर्य के सामने बादलों का समूह कब नाचता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, हर क्षण में जो है नाचता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला सवाल सतासी नंबर दिया गया है कि पथिक के अनुसार आधी यात्री यानी आधी आधे रात के समय में जब तारे चम, चमचमाते हैं या चमकते हैं तो क्या आता है, तो क्या आता है बच्चों, संसार का स्वामी आता है। ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि संगीत के क्षेत्र में लता का स्थान अव्वल दर्जे के खानदानी डैश के समान मानी जाती है, तो खानदानी गायक के समान मानी जाती है। ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि कुएं की खुदाई और एक विशेष तरह की चिनाई करने वाला दक्षतम लोग क्या कहलाते हैं? तो इसका आंसर होगा चेलबाजी कहलाते हैं या चेलबाजी कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि किसको कुआं का प्राण कहा जाता है? तो कुआं का प्राण किसको कहा जाता है दोस्तों? वे चेजो और चिनाई दोनों को जो है कुएं का प्राण कहा जाता है, इसलिए दोस्तों ऑप्शन सी जो इसका सही आंसर होगा दोनों को। ठीक है, अगला सवाल है कि पिता को पत्र लिखते हैं तो पत, पिता को पत्र हम किस प्रकार लिखते हैं? सबसे पहला हम लिखते हैं पूज्यवर पिताजी, पूज्य पिताजी लिखते हैं ना, या पूज्यवर पिताजी लिखते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा पूज्य पिताजी। ऑप्शन ए जो इसका सही आंसर होगा। ठीक है, अगला सवाल है कि शिक्षा के व्यवसायीकरण से किसे हानि हो रही है? इसका आंसर आएगा छात्रों को हानिकरण हानि हो रही है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि सर्वोपरि चीज क्या है? तो सर्वोपरि का मतलब होता है मानवता। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला है भारत माता पाठ के लेखक कौन है? तो इसका आंसर होगा Jawaharlal Nehru. Option number B इसका सही आंसर होगा। अगला है गलता लोहा पाठ के रचनाकार कौन है? तो इसका आंसर होगा शेखर जोशी। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। बच्चों मैंने कई बार इस क्वेश्चन को रिपीट किया हुआ है, भरसक आप लोगों को याद होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि गलता लोहा पाठ के लेखक का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका आंसर होगा अल्मोड़ा में हुआ था। ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि गलता लोहा पाठ में किस पर टिप्पणी की गई है? तो किस पर टिप्पणी की गई है? तो दोस्तों जाति व्यवस्था पर जो है टिप्पणी की गई है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि धनराम किस पाठ का पात्र है? तो इसका आंसर होगा गलता लोहा का पात्र है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। और बच्चों मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि इसमें से कितना क्वेश्चन आप लोगों का जो है पहले से तैयार था, आप लोग पहले से इसको याद कर लिए थे। ठीक है, चलिए अगला सवाल दोस्तों दिया गया है निन्यानवे नंबर कहता है कि गलता लोहा कहानी में एक मेधावी लड़के मोहन को क्या दर्शा दर्शाया गया है? तो मोहन को दोस्तों यहाँ पे दर्शाया गया है कष्ट। ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि स्पीति अलग अलग राज्यों के अधीन रही है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा निर्भर रही है। ऑप्शन ए इसका सटीक और सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि मीरा की भाषा कौन सी है? तो मीरा की भाषा जो है वो राजस्थानी मिश्रित भरत भाषा है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि कोने कोने में कौन सा अलंकार है? तो कोने कोने में जो है वो श्लेष अलंकार है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल 103 नंबर दिया गया है कि खैर पैर की जूतों जोरू ना सही एक दूसरी आती में पैर की जूती किसे कहा गया है? तो इसका आंसर होगा पत्नी को कहा गया है। तो ऑप्शन ए जो है इसका आंसर होगा। अगला है कि कवि के पिता अभी भी चुस्त हैं, इससे तात्पर्य है कि वह जो है वह क्या है, बुढ़ापे उन्हें छू भी नहीं पाया। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि रोटी जनाब रोटी जनाब पकती है आँच से शुद्ध वाक्य का चयन करें। तो यहाँ पे जो है रोटी जनाब पकती है आँच से, इसका शुद्ध वाक्य आपको चयन करना है। तो बच्चों यहाँ पे बताना है ये हो जाएगा रोटी जो है वो आँच पर पकती है, ये आपका शुद्ध होगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो इसका सही आंसर होगा, रोटी आँच पर पकती है, ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि पथेर पंचाली में अपू की भूमिका किसने अदा की है? तो इसका आंसर होगा सुजीत बनर्जी ने जो है अदा की है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि शूटिंग पहले गोपाल ग्राम में हुई और बाद में गांव में हुई, तो बाद में क्या हुआ था? बोडाल गांव में हुआ था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा, बोडाल गांव में शूटिंग बाद में हुआ था। अगला सवाल है कि शिव शंभू की दो गायें थी, एक बलशाली थी और दूसरी थी, दूसरी क्या थी? छीन थी, ठीक है। ऑप्शन नंबर सॉरी दूसरी क्या थी? वो दूसरी कमजोर थी ना, एक बलशाली था और दूसरा कमजोर था। ऑप्शन नंबर बीस का जो है सही आंसर होगा 108 का। अगला सवाल 109 नंबर दिया गया कि समाचार पत्र में आवेदन छापने के लिए किसे आवेदन किया जाता है? तो इसका आंसर होगा संपादक को जो है आवेदन किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला है कि जिनके निजी परि परिचय नहीं होता उन्हें पत्र लिखते हैं, तो उन्हें जो है औपचारिक पत्र लिखते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि औपचारिक पत्र लिखे जाते हैं, इसका आंसर होगा दोस्तों अधिकारियों को, संस्थानों को और संपादक को ये जो है औपचारिक पत्र लिखे जाते हैं, यानी कि इनमें से सभी जो है सही आंसर है, इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी, ठीक है। चलिए अगला सवाल दिया गया है कि पत्र लिखे में भाषा कैसी होनी चाहिए? तो पत्र लिखे में जो है भाषा कैसी होनी चाहिए? तो भाषा जो है सरल और स्पष्ट होनी चाहिए, यानी कि इस प्रकार से ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर होगा, सरल और स्पष्ट दोनों भाषा में होनी चाहिए, ठीक है। चलिए अगला सवाल दोस्तों यहाँ पे दिया गया है कि लेख, टिप्पणियां, संपादकी एवं स्तंभ लेखन लेखन जो है किसके प्रकार हैं? तो ये सभी जो है विचार परक विचार परक लेखन है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है स्पीति में वर्ष भर में कितनी फसलें उगाई जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा वर्ष भर में जो है एक फसलें उगाई जाती है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला है कि भारत कैसा देश है? तो भारत जो है वो आध्यात्मिक देश है, ठीक है, क्या हो जाएगा? आध्यात्मिक देश है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि भारत की किस नदी को माँ कहा जाता है? तो भारत के गंगा नदी को माँ के नाम से जाना जाता है या माँ कहा कहकर पुकारते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल 117 नंबर दिया गया है कि स्पीति की प्रमुख फसल है, इसका आंसर आएगा जौ। जौ जो है एक प्रमुख फसल है स्पीति का, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका जो है सही आंसर होगा। अगला सवाल 118 नंबर दिया गया है कि चंपा को कविता में पढ़ने लिखने का क्या लाभ बताया गया है? तो इसका आंसर होगा पति को पत्र लिखना। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा।
अगला सवाल है कि चंपा कहाँ की एक अनपढ़ बालिका है? तो दोस्तों यह जो है चंपा गांव की जो है एक अनपढ़ बालिका है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि गानपन का अर्थ है गाने से मिलने वाली, गाने से मिलने वाली क्या? तो यहाँ पर जाएगा मस्ती और मिठास दोनों जो है मिलने वाली, ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि भारत में इंटरनेट का आरंभ हुआ, तो भारत में इंटरनेट जो है उन्नीस सौ तिरानवे में जो है शुरुआत हुआ था, आरंभ हुआ था, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि किसी समाचार का घटना स्थल से सीधा प्रसारण कहलाता है, तो उसको हम लोग कहते हैं लाइव, ठीक है, जिसको हम लोग कहते हैं लाइव टेलीकास्ट हो रहा है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि नमक का दरोगा किसकी रचना है? तो नमक का जो दरोगा है वो प्रेमचंद की रच-, प्रेमचंद की रचना है, तो ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अर्थात दोस्तों यहाँ पे ये सवाल पूछा गया है कि नमक का दरोगा का जो लेखक है ना वो कौन है, तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि नमक का दरोगा पाठ का लेखक जो है वो प्रेमचंद है, ठीक है, या मुंशी प्रेमचंद है, इसको आप लोग याद कर लीजिए, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि मुंशी जी का क्या नाम था? तो देखिए मुंशी जी यानी कि प्रेमचंद का जो है यहाँ पे नाम पूछा गया है, तो दोस्तों प्रेमचंद का यहाँ पे आया मुंशी जी का नाम क्या था? तो दोस्तों उसका आंसर याद हो जाएगा अलोपीदीन, ठीक है, अलोपीदीन था, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। मुंशी जी का नाम अलोपीदीन था, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि अमित दुखी था क्योंकि उसे किसी विषय में अच्छे अंक प्राप्त नहीं हुए थे, तो दोस्तों किस विषय में उसे अच्छे प्राप्त नहीं हुए, अंक नहीं हुआ था? तो अंग्रेजी विषय में जो है उसको अच्छा अंक प्राप्त नहीं हुआ था, अच्छा अंक उसे नहीं मिला था, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि कबीर के अनुसार, ठीक है, कबीर के अनुसार लकड़ी को काटा जा सकता है परंतु उसकी अग्नि को उससे अलग नहीं किया जा सकता है, क्योंकि वो जो है शरीर नष्ट हो जाता है परंतु आत्मा अमर है। तो ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि कबीरदास किसे संबोधित करके कहते हैं कि देखो यह संसार पागल है, जो व्यक्ति झूठ बोलता है उस पर विश्वास करता है। तो यहाँ पे जो है कबीरदास ने है किसको जो है संकेत किया है, किसको संबोधित करके यहाँ पे कहा है? तो बच्चों इसका आंसर आएगा सज्जन व्यक्तियों को जो है संबोधित करते हुए यहाँ पे उन्होंने कहा है। तो ऑप्शन नंबर जो है बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि आलो आधरी, ठीक है, आद, आलो आधरी क्या है? तो आलो आधरी जो है यह एक क्या है, आत्मकथा पाठ है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो है डी इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी आत्मकथा। अगला सवाल है कि आलो आधरी का अर्थ होता है, तो आलो आधरी का अर्थ होता है उजाला, ठीक है, क्या हो जाएगा, आलो आधरी का अर्थ क्या होगा, उजाला, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि लाहुल, लाहुल सागर तल से कितनी फुट ऊंचाई पर स्थित है? तो इसका आंसर आएगा दस हजार पाँच सौ पैंतीस हजार फीट ऊंच पर, ऊंचाई पर है, ठीक है। इसको आप एग्जाम से पहले रिवीजन आप लोग जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन ना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग अच्छे से तैयार कर लेंगे। और दोस्तों अगर इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर अंत तक देख लेते हैं ना, तो आपकी तैयारी अगर कुछ भी नहीं हुआ है तो आपकी तैयारी पूरी हो जाएगी और इसी में से आपका एग्जाम में क्वेश्चन दिए जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों, आगे दिया गया एक सौ इकतीस, एक सौ इकतीस नंबर।
कहता है कि रजनी पाठ क्या है, तो रजनी पाठ जो है यह क्या है, एक पटकथा है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि मुद्रण माध्यम के प्रमुख है, तो मुद्रण माध्यम का एक प्रमुख है, तो मुद्रण माध्यम जो है एक समाचार का प्रमुख है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो है समाचार माध्यम में प्रमुख है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि पत्र लेखन में किस बात का ध्यान देना चाहिए, तो दोस्तों यहाँ पे हो जाएगा लिखावट साफ हो, ये इस बात पर ध्यान देना चाहिए, और भाषा सामान्य बोलचाल की हो, यानी कि दोस्तों यहाँ पे ये कह रहा है कि साफ सुथरा आपका लिखावट होना चाहिए और सरल तर सरल रूप से भाषा होनी चाहिए। तो यानी कि दोस्तों इसका जो आंसर होगा ना ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा। दोनों ऑप्शन जो है सही है, ए और बी दोनों ऑप्शन सही होगा, इसलिए दोनों सही होगा, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला सवाल है कि पंडित जी का क्या नाम था, तो पंडित जी का नाम था आलोपदीन, ठीक है, जिसको हम लोग मुंशी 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 जी कहते थे, ठीक है। मुंशी जी का पूरा नाम था आलोपदीन, इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। और पंडित जी का नाम जो था वो आलोपदीन था, मुंशी जी ही पंडित थे, ठीक है, इसको आप लोग नोट कर लीजिए। अगला सवाल दोस्तों यहाँ पे दिया गया है कि बदलू सिंह आलोपदीन को हिरासत में क्यों नहीं ले पाया, क्योंकि बच्चों ये मैंने इस चैप्टर ये वाला जो क्वेश्चन है ना मैंने बहुत बार आप लोगों को बताया था, तो दोस्तों इसका जो आंसर आप लोगों को पता होगा कि ठीक है, क्योंकि वो जो है पंडित जी क्या थे, प्रतिष्ठित आदमी थे। तो ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। इसको आप लोग नोट कर लीजिए और एग्जाम से पहले आप लोगों को रिवीजन हर हाल में कर लेना है। अगला सवाल दिया गया कि बंबई में लेखक को किस स्टूडियो में नौकरी मिली, इसका आंसर होगा ब्लॉक स्टूडियो में, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया कि वेनिस अकादमी के किस प्रोफेसर में लेखक की भेंट हुई, तो बच्चों इसका आंसर होगा option number C Leghammer, option number C इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि मियां बरकत शाही और मियां कल्लन नसरुद्दीन क्या थे, इसका आंसर आएगा पिता और दादा थे, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि विलायत में बार बार इस्तीफा देने के कारण लॉर्ड कर्जन की स्थिति हो गई थी, तो लॉर्ड कर्जन की स्थिति जो है दिवालिया हो गई थी, ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है स्पीति में बारिश पाठ की लेखक है, इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा कृष्णनाथ जो है पाठ के लेखक है, ठीक है, इसको नोट कर लीजिए। अगला सवाल है कि कृष्णनाथ का जन्म जो है कहाँ हुआ था, कृष्णनाथ का जन्म जो है बनारसी में हुआ था, ठीक है, बनारसी या बनारस भी कह सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि कुएं को खुदाई की जाती है, कुएं की खुदाई जो है बसौली से की जाती है, ऑप्शन नंबर जो है बी इसका सही आंसर होगा। अगला है कि कुएं का मुंह रहता है, तो कुएं का मुंह जो है वो क्या रहता है, छोटा रहता है, ऑप्शन नंबर जो है बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि वे आंखें कविता में कवि कहता है कि शोषित किसान की आंखें गड्ढों में हुई है, तो गड्ढों में क्या हुई है, धंसी हुई है, ठीक है, आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। दोस्तों आपने देखा होगा कि अधिकतर जो किसान होते हैं ना, उसकी जो आंखें होती है उसका जो नीचे वाला जो परत होता है वो ढका हुआ रहता है, यानी थोड़ा सा नीचे धगा हुआ रहता है। इसलिए यहाँ पे जो है कवि भी कहते हैं कि वे आंखें कविता में कि यह जो किसान की आंखें हैं वो जो है गड्ढों में धसी हुई है, ठीक है। तो इसलिए तो बच्चों इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी जो इसका सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल है कि संसार कगार ससृद सस्त्रीय सदृश्य वह खिल खिसका। देखिए यहाँ दिया गया है कि संसार कगार सदृश वह खिस खिसका, इस वाक्य में कौन सा अलंकार है? यह जो है उपमा अलंकार है, इस वाक्य में उपमा अलंकार है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि बरसते पानी के बीच भवानी प्रसाद मिश्र को किसकी याद आ रही थी? तो इसका आंसर आएगा घर की याद आ रही थी। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला है कि पूर्व के संगीत में किसका एकाधिकार था? तो इसका आंसर आएगा शास्त्रीय संगीत का जो है अधिकार था। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला है आवेदन पत्र कहलाता है, तो आवेदन पत्र जो है वो औपचारिक पत्र और अनौपचारिक पत्र दोनों कहलाते हैं, इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, दोनों सही है, ठीक है। चलिए अगला सवाल दोस्तों एक सौ उनचास नंबर दिया गया है कि प्रधानाध्यापक को लिखा जाने वाला पत्र कहलाता है, तो उसको हम लोग कहते हैं आवेदन पत्र। ऑप्शन नंबर सी ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला है कि किसी विषय पर सामान्य लेखन से हटकर लिखा गया कहलाता है। बच्चों बहुत नाइट हो चुकी है इसलिए थोड़ा सा हाफी आ रहा है, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। देखिए 150 नंबर सवाल दिया गया है कि किसी विषय पर सामान्य लेखन से हटकर लिखा गया कहलाता है, इसका आंसर होगा विशेष लेखन कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि उल्टा पिरामिड शैली का प्रयोग कब शुरू हुआ? तो इसका आंसर आएगा 19वीं सदी में। ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि साप्ताहिक पत्रिका सप्ताह में कितनी बार छपती है? तो दोस्तों यह जो है साप्ताहिक में एक बार छपता है, ठीक है, सप्ताह में एक एक बार ही वो साप्ताहिक पत्रिका का जो है छपाई होता है, ठीक है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि रजनी पाठ के लेखक है, तो रजनी पाठ के लेखक कौन है? Mandu Bhandari. Option number B इसका सही आंसर होगा। और दोस्तों जितने भी लेखक है उनके पाठ का नाम, कवि, कविता, उनके कवि का नाम सारा जो है मैं आपको पीडीएफ की मदद से जो है टेलीग्राम पर पहले ही उपलब्ध करा दिया हूँ, आप उसको एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि पाठ और उनके लेखक, कविता और उनके कवि, कवि का नाम, ये सब जो है ना एग्जाम में 100% दिए जाते हैं, इसलिए आप उस पीडीएफ को अच्छे से आप लोग जरूर देख लीजिएगा, जो कि मैंने टेलीग्राम पर पहले ही उपलब्ध आप लोगों को करा दिया है। चलिए अगला सवाल दोस्तों दिया गया है एक सौ चौवन नंबर, कहता है कि आज शिक्षा क्या बन गई है? तो आज शिक्षा जो है वो व्यवसाय बन गई है, ठीक है, यानी बिजनेस बन चुका है। ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि मोहर के पैर अनायास किस टोले की ओर मुड़ गए? तो किस टोले की ओर मुड़ गए हैं? तो शिल्पकार टोले की ओर मुड़ गए हैं। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि हथौड़े से गर्म लोहे तथा ठंडे लोहे को अनु अनुगुंज कौन उत्पन्न कर रहा था? तो इसका आंसर जाएगा घनश्याम लोहार जो है ये उत्पन्न कर रहा था। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि धानराम, ठीक है, यहाँ पर लिखा है धानराम किस पाठ का पात्र है? तो धानराम जो है वो गलता लोहा पाठ का जो है पात्र है। Option A sorry option B जो इसका सही आंसर होगा। अगला है कि पीन की घाटी, ठीक है, पीन की घाटी विशेषता है, तो इसका आंसर आएगा विहड़ और वीरान का जो है विशेषता है। ऑप्शन बी, ऑप्शन ए जो इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि अपना घर भूलने से आशा है, तो अपना घर भूलने की आशा जो होती है वो होता है गृहस्थी को भूलना। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि साहसी सी चुप में जकड़े जाना बुरा तो है में कौन सा अलंकार है? जस्ट मैंने अभी थोड़ा देर पहले आप लोगों को शुरू शुरू में ही बताया था कि इसमें जो है उपमा अलंकार है। ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला है कि कवि ने सबसे खतरनाक कविता में उन बातों का वर्णन किया जो कि वो जो सबसे खतरनाक है उनका वर्णन किया गया है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि गान पान का अर्थ, ठीक है, गान पान का अर्थ है गाने से मिलने वाली, तो गाने के से मिलने वाली क्या क्या, मस्ती और मिठास दोनों हो जाएंगे, इसलिए ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही व सटीक आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया कि संसार का सबसे पुराना देश है, तो संसार का सबसे पुराना देश होता है भारत। ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि कृतज्ञा की भूमि कौन है, तो कृतज्ञा की भूमि आप होना चाहिए या भूमि पूछा गया है, तो भूमि कौन है बच्चों, तो इसका आंसर आएगा भारत भूमि, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि लॉर्ड कर्जन के लॉर्ड कर्जन ने भारत विरोधी कार्य किया वह है, तो वह जो है कौन सा कार्य किया था, प्राचीन शिक्षा प्रणाली नष्ट कर दिया, ये पहला कार्य था। दूसरा ये था कि बंगाल को विभाजित कर दिया, ये दूसरा था। और तीसरा था भारत को गुलाम बना दिया, तीसरा जो है ये कार्य उन्होंने किया था। तो इसलिए इसका आंसर होगा ये सभी कथन जो है सही है, ऑप्शन डी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि स्कूल मास्टर का क्या नाम था, तो स्कूल मास्टर का नाम था त्रिलोकी सिंह, ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि सबसे खतरनाक कविता के कवि के अनुसार पुलिस द्वारा पकड़े जाने पर कैसा लगता है, तो दोस्तों इसका आंसर आएगा खतरनाक नहीं होना लगता है, ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर होता है, सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों एक सौ अड़सठ नंबर दिया गया है कि कुएं की खुदाई और एक विशेष तरह की चिनाई करने वाले दक्षतम लोग क्या कहलाते हैं, तो इसका आंसर आएगा चेल वाली कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, चेल वाली, ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि सीधे बरसात से मिलने वाला पानी क्या कहलाता है, इसका आंसर होगा देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? अभ्रिया, अभयादित, ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है अमर्यादित यहाँ पे दिया गया है, अमर्यादित कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि लेखक की यात्रा शुभ इसलिए मानी गई क्योंकि, क्योंकि क्या हो जाएगा? क्योंकि वर्षा हुई थी। ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा। अगला है वंशीधर के बेटे का नाम क्या था? तो इसका आंसर हो जाएगा मोहन। वंशीधर के बेटे का नाम क्या था? मोहन था। तो ऑप्शन ए बी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि मोहन कैसा छात्र था? मोहन जो दोस्तों यहाँ पे था मेधावी छात्र था। ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि मोहन की पिता का पुश्तैनी कार्य क्या था? तो इसका आंसर आएगा पुरो, पुरोहिताई, ठीक है, पुरोहिताई जो है कार्य था। ऑप्शन नंबर जो है बी इसका सही आंसर होगा, यानी कि वह जो है पूर्वजों से वह जो है पुश्तैनी कार्य कर रहे थे, ठीक है, इसलिए इसका आंसर नाम पड़ जाएगा पुरो, पुरोहिताई कार्य था। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि धनराम कौन था? तो धनराम जो है वो लुहार था, ठीक है, क्या याद रखना है, तो वो धनराम कौन है? लुहार है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि पीन की घाटी की विशेषता है, तो पीन की घाटी की विशेषता है दोस्तों बीहड़ और वीरान। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला है कि पांचवा मैं हूँ अभागा जिसे सोने ना सो, सोने र सुहागा, सोने पर सुहागा का क्या अर्थ है? तो सोने पर सुहागा, ठीक है, यानी कि सोने पर सुहागा का अर्थ होता है बच्चों सबसे प्यारा होना। तो ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि चिराग मैसर दरखस्त किसका भाषा के शब्द है या किस भाषा के शब्द है? तो इसका आंसर ये सभी जो है ना, ये देखिए चिराग, मैसर, दरखस्त, दरख्त, ठीक है, दरख्त, ये सब जो दिया गया है, ये तीन जो शब्द दी गई है, ये शब्द जो है ना वो उर्दू भाषा से है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बीस का आंसर होगा। अगला सवाल है कि अमित का परिणाम बिगड़ गया क्योंकि, क्योंकि बच्चों वो जो है ट्यूशन नहीं लगाया था, ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि भाई लॉर्ड, भाई लॉर्ड संबोधन किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो इसका आंसर आएगा लॉर्ड कर्जन को संबोधित के लिए हुआ है। तो ऑप्शन नंबर जो है बीस का आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि निर्धन पुरोहित का क्या नाम है? तो निर्धन पुरोहित का नाम था वसीधन, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा वसीधन। अगला सवाल है कि मोहन योग की शिक्षा प्राप्त करने कहाँ गया? तो इसका आंसर होगा लखनऊ गया। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। अगला है कि मोहन का स्कूल गांव से कितनी दूर पर था? तो इसका आंसर होगा चार मील था। ऑप्शन नंबर जो है चार मील दूर था स्कूल, स्कूल का गाँव, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों एक सौ तिरासी नंबर दिया गया है कि मियाँ, मियाँ नसरुद्दीन क्या था, क्या है? मियाँ नसरुद्दीन जो है वो क्या है? वो शब्द चित्र है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि मियाँ नसरुद्दीन की लेखिका है, तो इसका आंसर हो जाएगा ये, इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका लेखिका कौन है? नीरजा देवी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि मियाँ बरकत शाही नानाबाई गड़ैया वाले के नाम से कौन प्रसिद्ध था? तो बच्चों इसका आंसर होगा नसरुद्दीन के पिता, ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। अगला है नसरुद्दीन पत्रकारों को क्या समझते थे? तो दोस्तों वह जो है बेकार आदमी समझते थे, सभी पत्रकारों को नसरुद्दीन जो है बेकार आदमी समझते थे, ऑप्शन में ए सही आंसर होगा। अगला है सत्यजीत राय का जन्म कहाँ हुआ? तो इसका आंसर होगा बंगाल में हुआ था, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला है घर घर मंत्र देत फिरत है महिमा के अभियान, इस पंक्ति में घर घर में कौन सा अलंकार है? तो बच्चों इसमें है पुरु, पुरु पुरुक्तिक प्रकाश, ठीक है, पुरुक्तिक प्रकाश अलंकार है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि मीरा ने छाछ रूपी सारहीन तत्वों को छोड़ दिया है, इससे क्या तात्पर्य है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, घी को निकाल देना। ऑप्शन ए जो है इसका सही व सटीक आंसर होगा, इसको आप लोग नोट कर लीजिए, इसको आप लोग अच्छे से रिवीजन जरूर कर लीजिएगा। चलिए अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि चन्नम, देखिए यहाँ पे क्या दिया है कि चन्न मल्लिका, चन्न मल्लिका अर्जुन शब्द का क्या अर्थ है? तो चन्न मल्लिका अर्जुन का शब्द होता है आ, सही अर्थ होगा शिव, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों यानी चन्न मल्लिका अर्जुन का मतलब हो गया कि जिस पे, जिसके सर पर जो है चांद है, ठीक है, यही हो जाएगा, जिसके सर पर चांद है, किस, किसके सर पे चांद है? तो शिव पर ना, यानी कि शंकर के ऊपर जो है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि महादेवी वर्मा किस वाद के प्रवर्तक हैं? तो इसका आंसर आएगा छायावाद के प्रवर्तक है, ठीक है, प्रवर्तक है, ऑप्शन नंबर जो है सी इसका आंसर होगा। अगला सवाल है कि सभी बर्तन एक ही मिट्टी से बने हैं कि कबीरदास जी का तात्पर्य है, ठीक है, तो इसका आंसर आएगा हर प्राणी में एक ही जयति समाई है, यानी हर प्राणी में ईश्वर है, ऑप्शन नंबर जो है इसका सही आंसर होगा। और अर्थ मैंने आपको बता दिया कि हर प्राणी में एक जो है ईश्वर है, इसका सही शाब्दिक अर्थ होता है, ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा एक सौ तिरानवे का। अगला सवाल दोस्तों दिया गया एक सौ तिरानवे नंबर कहता है कि पहली फिरची फिल्म सत्यजीत राय ने कौन सी बनाई? इसका आंसर आएगा Pather Panchali, option number C इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि भारतीय गायकों में बेजोड़ लता मंगेशकर पाऊ लिखा है, तो लता मंगेशकर पाऊ जो है लिखा है तो क्या है? तो हो जाएगा कुमार गंधर्व ने लिखा है, ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि लता मंगेशकर के पिताजी का नाम क्या था? तो इसका आंसर आएगा दीनानाथ मंगेशकर, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि आज का, आज की शिक्षा प्रणाली, तो आज की शिक्षा जो प्रणाली है वो त्रुटिपूर्ण है, ठीक है, स्पष्ट नहीं है, एकदम त्रुटिपूर्ण आज की शिक्षा प्रणाली है, तो ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि बारघा, ठीक है, बरधा या बरधा दिया है, वृद्धा वृद्धा पत्र किसे लिखा जाता है? तो वृद्धा पत्र जो है वो मित्र को लिखा जाता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया कि शिक्षा निर्देशक का क्या कार्य है? तो शिक्षा निर्देशक का कार्य होता है बच्चों स्कूल पर नियंत्रण रखना, ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि 1950 में एक गंभीर वातावरण के दौरान उन्होंने क्या किया? तो उन्होंने दोस्तों क्या किया था कि फ्रेंच कलाकारों की प्रशंसा की थी, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि टेलीप्रिंटर पर एक सेकंड में कितने शब्द भेजे जा सकते हैं? इसका आंसर आएगा छप्पन किलो वाट और सत्तर हजार शब्द जो है भेजे जा सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा, दोनों सही है, ठीक है। चलिए अगला सवाल है कि आज की शिक्षा प्रणाली क्या नहीं दे रही है? तो दोस्तों यह जो है आजीविका नहीं दे रही है, ऑप्शन जो है बी इसका सही आंसर हो जाएगा आजीविका। अगला सवाल है कि रिपोर्ट में दी गई जानकारी का स्वरूप होना चाहिए, तो इसका स्वरूप क्या होना चाहिए? तथ्यात्मक होना चाहिए, ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न दोस्तों दिया गया एक सौ, सॉरी, दो सौ तीन नंबर दिया गया है कि पीटीआई क्या है? तो बच्चों पीटीआई जो है ना, तो पीटीआई क्या है? तो पीटीआई जो है समाचार एजेंसी है, तो ऑप्शन नंबर जो है इसका ए जो है सही आंसर होगा, 103 का ए नंबर इसका राइट होगा। अगला सवाल एक सौ दो सौ चार नंबर दिया गया है कि स्वाति में बारिश, देखिए स्वाति में बारिश पाठ के लेखक हैं, तो पाठ के लेखक कौन है? कृष्णा, कृष्णनाथ है, ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि जसदेव, जस, सॉरी, जसदेव की पिटाई के बाद मजदूरों का समूचा दिन कैसा बीता? तो समूचा दिन जो है भय और दहशत में बीता था, तो ऑप्शन नंबर जो ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि समाचार लेखन की शैली कौन सी है? तो इसका आंसर होगा उल्टा पैरामिड शैली है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि फीचर के लिए कौन, फीचर के लिए हिंदी में कौन सा शब्द प्रयुक्त होता है? तो देखिए फीचर के लिए जो है ना हिंदी में रूपक शब्द का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर होगा। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने जितने भी आपको क्वेश्चन बता रहे हैं ना उसको आप लोग अच्छे से रिवीजन जरूर कर लीजिएगा। अगर आपकी तैयारी नहीं भी हुई है तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देख लेंगे तो आपकी पूरी तैयारी हो जाएगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, दो सौ आठ नंबर सवाल यहाँ पे दिया गया है कि कुमार गंधर्व ने किसे चित्रपट संगीत के क्षेत्र में अन्य अभिषिक्त सामग्री माना है? तो इसका आंसर आएगा लता मंगेशकर को, ऑप्शन नंबर बीस का आंसर होगा। अगला है कि राजस्थान का रजत बूंदे के रचनाकार है, यानी कि राजस्थान के रजत बूंदे पाठ का जो रचनाकार है उसका नाम है दोस्तों अनुपम मिश्र, ऑप्शन नंबर जो ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया कि शरत चंद्र लिखित उपन्यास का नाम बताएं, तो इसका आंसर आएगा श्रीकांत, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि कार्य, कार्यालय, कार्यालय पत्र का एक ही रूप है, तो कार्यालय पत्र का जो है एक ही क्या कौन सा औपचारिक पत्र है, औपचारिक पत्र जो है कार्य, कार्या, कार्यालय पत्र का जो है औपचारिक पत्र का ही एक ये रूप है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि अमर उजाला समाचार पत्र है, तो अमर उजाला जो है वो हिंदी का समाचार पत्र है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। चलिए अगला सवाल 213 नंबर दिया गया है कि पथिक का मन कहाँ विचरता विचरता चाहता है, तो इसका आंसर हो जाएगा सागर और गगन के बीच जो है विचरता चाहता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि गलता लोहा कहानी के लेखक हैं, तो बच्चों इसका आंसर होगा Shekhar Joshi. Option number A C जो है इसका सही आंसर होगा। तो देखिए कई सारे क्वेश्चन ऐसे हैं ना जो रिपीटेड किया हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों कि यहाँ पे दिया गया है कि मोहन का स्कूल गाँव से कितनी दूर पर है, तो दोस्तों इसका आंसर आएगा मोहन का जो स्कूल है ना गाँव से चार मील दूर है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि अंडे के छिलक, अंडे के छिलक पार्ट में बिना अंडे का क्या बना रही है, तो बिना अंडे का जो है वो हलवा बना रही है। ऑप्शन नंबर जो है बी इसका सही आंसर होगा। अगला है कि जनसंचार माध्यम में रिपोर्टर को हिंदी में क्या कहते हैं, तो रिपोर्टर का हिंदी में संवाददाता कहते हैं। ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि अभिधार्थ्य एक होते हुए भी ध्वन्यार्थ्य और व्यंग्यार्थ्य व्यंग्यार्थ अलग अलग हो जाते हैं, प्रयुक्त पंक्ति किस पाठ से उद्धत है, तो इसका आंसर आएगा नए ही जन्म कुंडली, नए ही जन्म कुंडली से जो है यह पंक्ति से ली गई है, यह पंक्ति ली गई है, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो है इसका आंसर होगा। अगला सवाल 219 नंबर है कि आज की शिक्षा प्रणाली क्या नहीं दे रही है, तो बच्चों इसका आंसर अभी मैंने जस्ट आप लोगों को बताया कि आज की शिक्षा प्रणाली जो है आजीविका नहीं दे रही है। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि उसकी माँ कहानी के लेखक कौन है, तो इसका आंसर होगा पांडे बेचन शर्मा उग्र। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि हंस पत्रिका का प्रकाशन किसके आरंभ या किसने आरंभ किया था या किसने प्रारंभ किया था, तो इसका आंसर होगा मुंशी प्रेमचंद ने जो है ये प्रारंभ किया था। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि जनसंचार माध्यमों के अंतर्गत रेडियो का एक विशेष माध्यम है, तो विशेष माध्यम क्या है, ये श्रव्य का माध्यम है। क्या है, एक श्रव्य का माध्यम है, मात्र सुनने का माध्यम है, ठीक है, ये सिर्फ एक सुनने का पात्र है। ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि आओ मिलकर बचाएं कविता में किस समाज की बुराइयों की ओर संकेत किया गया है, इसका आंसर होगा आदिवासी समाज की ओर जो है संकेत किया गया है। ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर, सटीक आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि आवारा मसीहा में लेखक ने शरत चंद की तुलना जो है किससे की है, इसका आंसर आएगा रॉबिन हुड से की है। ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर होगा। अगला सवाल है कि जामुन का पेड़ किसकी रचना है, तो जामुन का पेड़ जो है वो कृष्णचंद्र कृष्णचंद्र की रचना है। ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि कृष्णानाथ का जन्म कहाँ हुआ था, कृष्णानाथ का जन्म जो है वो बनारसी में हुआ था। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि स्वाति में बारिश गद्य में कौन सा विद्या है? तो दोस्तों यह जो है यात्रा वृत्तांत है। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। अगला है कि रजनी पटकथा की लेखिका का कहाँ जन्म हुआ था? तो देखिए रजनी का पटकथा जो है उसकी जो लेखिका है ना, उनका जन्म जो है कहाँ हुआ था? तो दोस्तों हुआ था भानपुरा में। ऑप्शन नंबर जो है बीस का सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा निबंध का एक भाग है? तो बच्चों इसका आंसर आएगा प्रस्तावना। प्रस्तावना जो है एक निबंध का एक महत्वपूर्ण भाग है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि जाग तुझको दूर, ठीक है, जाग तुझको दूर जाना कविता में क्या प्रेरणा दी गई है? तो इसका आंसर आएगा कठिनाइयों से जूझने का जो है प्रेरणा दी गई है। ऑप्शन नंबर जो है ए इसका आंसर होगा। अगला सवाल है कि महादेवी वर्मा को अपने किस काव्यकृति के लिए भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है प्राप्त हुआ था? तो इसका आंसर आएगा समा, ठीक है, समा जो है उन्होंने काव्यकृति लिखा है, इसी की वजह से जो है उसको जो है भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है प्राप्त हुआ था, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों दो सौ बत्तीस नंबर दिया गया है कि घर की याद कविता के लेखक है, तो घर की याद कविता के लेखक कौन है? तो पंत, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि जामुन का पेड़ कहाँ था? तो जामुन का पेड़ जो है वो सेक्रेटरिएट के लॉन में था। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि आत्मा का ताप किस विद्या की रचना है? तो आत्मा की ताप जो है वो आत्मकथा पाठ की जो है ये रचना है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि बेबी हलदार को लिखने के किसने प्रोत्साहित किया? तो लिखने के लिए जो है किसने प्रोत्साहित किया था? तो ये जो है लातूस ने किया था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला है जनसंचार माध्यमों का प्रमुख कार्य क्या था? तो दोस्तों क्या है, देखिए जनसंचार का माध्यम, जनसंचारों का माध्यम का जो प्रमुख कार्य होता है वह होता है सूचना देना और शिक्षित करना। तो ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल दिया गया है कि पत्रकारिता के विकास में कौन सा मूल भाव सक्रिय रहता है? तो इसका आंसर आएगा जिज्ञासा। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि अप्पू के साथ ढाई साल अस्मरण किस फिल्म की शूटिंग के अनुभवों से संबंधित है? तो इसका आंसर आएगा Pather Panchali. Option number A इसका सही आंसर होगा। अगला है कि अखबार नवीस, अखबार नवीस का अर्थ है, तो अखबार नवीस का अर्थ होता है पत्रकार। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि कवि नरेंद्र शर्मा के भीतर में दुख सपनों के भयावह किसे माना है? तो इसका आंसर आएगा बाहर के अंधकार को। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि रिश्ते हैं लेकिन खुलते नहीं कवि के सामने ऐसी कौन सी विशेषता है जो जिससे आपसी रिश्ते भी नहीं खुलते हैं, तो इसका आंसर आएगा गरीबी का, ठीक है, यानी कि गरीबी की जो है उससे उसके पास जो है व्यवस्था है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि अज्ञानी गुरुओं के चरण में जाने पर शिष्यों का क्या गति होती है, तो शिष्यों की गति होती है अंत समय में पछताना पड़ता है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि 8 करोड़ प्रजा के गिर, गिड़ गिराकर विच्छेद ना करने की प्रयत्न पर आपने जरा यहाँ किस ऐतिहासिक घटना की ओर संकेत किया जा रहा है, तो दोस्तों यह जो है ना बंगाल विभाजन की ओर जो है संकेत किया गया है, तो ऑप्शन नंबर जो है बीस का सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि राजा गुलाब सिंह कहाँ के राजा थे, तो इसका आंसर आएगा कश्मीर के राजा थे, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला है निबंध साहित्य की एक विद्या है, तो निबंध जो है निबंध गद्य साहित्य की एक जो है विद्या है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा गद्य। अगला सवाल है कि कोई को रस्से से बांधने की क्रिया को क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं चिनाई, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि वे आंखें कविता में किसान की पीड़ा के लिए किन्हें जिम्मेदार बताया गया है, तो इसका आंसर जाएगा व्यवस्था को जो है जिम्मेदार बताया गया है, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला है अंधेरी नगरी नाटक की रचना किसने की, इसका आंसर आएगा भारतेंदु हरिश्चंद्र ने, ठीक है, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने जो है इसकी रचना की है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि रचनाकार पत्र में संपादक के नाम लिखे गए पत्र को या पत्र में संबोधन हेतु किस शब्द का प्रयोग प्रचलित है, तो इसका आंसर आएगा महोदय। महोदय शब्द का जो है प्रयोग बहुत ही प्रचलित है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि स्टिंग ऑपरेशन किस पत्रकारिता का एक रूप है, तो इसका आंसर आएगा खोज परक पत्रकारिता, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि नींद उजट जाती है किस किसकी रचना है, तो नींद उचट जाती है यह रचना जो है दोस्तों यह है महादेवी वर्मा का, ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि सिसकता सलील समीर सदा से पंक्ति में कौन सा अलंकार है, तो यह जो है अनुप्रास अलंकार है, ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दोस्तों यहाँ पे दिया गया है कि गजानन माधव मुक्तिबोध के अनुसार व्यवहारिक सामान्य बुद्धि क्या है, तो दोस्तों इसका आंसर आएगा अपनी बुद्धि विवेक से लोगों को निराश जो है लोगों को प्रसन्न करना यानी कि खुश करना, ठीक है, इसका जो आंसर होगा ना ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अपनी बुद्धि विवेक से लोगों को प्रसन्न करना अर्थात खुश करना, ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि वे आंखें किसकी रचना है, तो वे आंखें जो है ये सुमित्रा नंदन पंत की जो है रचना है, ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है कि मियां नसरुद्दीन किस विद्या की रचना है, तो इसका आंसर आएगा स्मरणात्मक शब्द चित्र की रचना है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि सिनेमा और रंगमंच की तरह रेडियो एक दृश्य माध्यम नहीं बल्कि है, तो बल्कि क्या है, एक श्रव्य माध्यम है, यानी कि सिर्फ रेडियो को, रेडियो में हम सिर्फ किसी भी समाचार, किसी भी मनोरंजक को हम सिर्फ सुनकर जो है उसका लुत्फ उठा सकते हैं। तो ऑप्शन जो ए इसका सही आंसर होगा, ठीक है, श्रव्य माध्यम। चलिए अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि साप्ताहिक पत्र पत्रिका सप्ताह में कितनी बार प्रकाशित होती है? तो यह जो है सप्ताह में मात्र जो है एक बार जो है इसका जो है प्रकाशित किया जाता है। सप्ताह में मात्र एक बार जो है प्रकाशित होती है साप्ताहिक पत्रिका, ठीक है। ऑप्शन ए सी जो है इसका सही आंसर होगा। चलिए बच्चों अगला सवाल एक सौ सॉरी दो सौ अंठावन दिया गया है कि किसकी मृत्यु के बाद मकबूल घर में गुमसुम सा रहता था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, दादाजी के मृत्यु के बाद। ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि अंडे के छिलके पाठ के आरंभ में अम्मा की कैसी तस्वीर उभरती है? तो इसका आंसर आएगा परंपरावादी स्त्री की तरह जो है उसकी तस्वीर जो है उभरती है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि भारत में टेलीविजन का प्रारंभ कब हुआ? तो इसका आंसर आएगा 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि किसी खास विषय पर सामान्य लेखन से हटकर किया गया लेखन कहलाता है, तो यह कहलाता है विशेष लेखन। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही और सटीक आंसर होगा। चलिए अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि निबंध का अंतिम भाग कहलाता है, तो निबंध का अंतिम भाग कहलाता है निष्कर्ष। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि निबंध लेखन में विचारों की अभिव्यक्ति होती है, तो किस विचारों में, यानी कि मौलिक विचारों की अभिव्यक्ति होती है। ऑप्शन जो ए इसका सही आंसर होगा एक सौ सॉरी दो सौ तिरसठ का। ठीक है, अगला सवाल दो सौ चौसठ नंबर दिया गया है कि प्रेमचंद का जन्म कब हुआ? तो प्रेमचंद का जन्म जो है 1880 ईस्वी में हुआ है, जो कि कहाँ पे हुआ था? तो दोस्तों ये जो है मंगोली में हुआ था, ठीक है, इसको आप लोग नोट कर लीजिए। चलिए अगला सवाल दोस्तों यहाँ पे दिया गया है कि आलो आधारी, ठीक है, आलो आधारी पुस्तक किस भाषा में लिखी गई है? तो यह जो है बंगला भाषा में लिखी गई है। ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा। और आलो आधारी का जो अर्थ होता है वो होता है उजाला, ठीक है, आप लोग उसको नोट कर लीजिएगा। चलिए अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि प्रकृति का सुकुमार कवि किन्हें कहा गया है? तो प्रकृति का सुकुमार कवि जो है ये सुमित्रा नंदन पंत को कहा गया है। तो ऑप्शन नंबर जो है ए इसका सही आंसर होगा। अगला है कि ज्योतिबा फूले ने किस प्रकार की मानसिकता पर प्रहार किया? तो इसका आंसर आएगा रूढ़िवादी मानसिकता पर प्रहार किया है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि चंपा किसकी बेटी है? तो चंपा जो है सुंदर की बेटी है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। चलिए अगला सवाल दोस्तों दिया गया है कि घर की याद कविता में किसके मर्म का उद्घाटन है? तो इसका आंसर आएगा घर के मर्म का जो है उद्घाटन है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला है कि मोहर के, ठीक है, मोहर के पैर अनायास किस टोले की ओर मुड़ गए? इसका आंसर आएगा शिल्पकार की ओर जो है मुड़ गए हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने जितने भी आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताए हैं ये सभी क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, वायरल क्वेश्चन है, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा रिपीटेड है और आपके मॉडल पेपर में भी दिए।